आइए भाव प्रवण चित्त को लेकर सच्चिदानंद घन भगवान श्री krishna की दिव्य लीलाओं के गायन के और श्रवण के साथ अपने मन को विशुद्ध करें, जीवन साफल्य का मार्गदर्शन प्राप्त करें, जीवन को कृतार्थ करें। जो निर्गुण निराकार है वही परब्रह्म भक्तों की भक्ति के वशीभूत होकर के सगुण साकार बनकर के आता है। अगुण सगुण द्वि ब्रह्म स्वरूपा, तुलसीदास जी कहते हैं निर्गुण सगुण दोनों परब्रह्म के ही रूप हैं। भगवान अवतार लेते हैं वो भक्तों के लिए लेते हैं। भक्तों ने भगवान से कहा, ये सीढ़ी ऊपर चढ़ने के लिए ही है क्या? आप नहीं उतर सकते प्रभु, हम इतने सारे, आप एक, तो आप ही उस सीढ़ी को उतरकर नीचे आ जाइए ना हमारे पास। और भक्तों की उस भक्तिपूर्ण प्रार्थना को सुनकर के भगवान उस सीढ़ी यानी अवतरणिका की मदद से उतर आए, अवतरित हुए यानी उतर आए। उस घटना को कहते हैं अवतार। तो वैसे परब्रह्म परमात्मा न किसी इंद्रिय के पकड़ में आने वाला है, न बुद्धि उसको पकड़ सकती है, न मन की पकड़ में वह आ सकता है। ब्रह्म अतर्क बुद्धि मन बानी, वह इंद्रिय अगोचर है, गुणातीत गोतीत, गोतीतमीशम गिरीशम। मन बुद्धि इंद्रियों की पकड़ में आने वाला नहीं है, नहीं पकड़ सकती ये इंद्रियां, लेकिन भगवान चाहे तो पकड़ में आ सकते हैं। तो जिस प्रकार उस बच्चे को मां कृपा करके उसकी पकड़ में आ जाती है और बच्चा पकड़ लेता है, तो मां कहती है अरे वाह वाह पकड़ लिया, और बच्चा बड़ा प्रसन्न होता है। उसी प्रकार भगवान कृपा करके भक्तों के लिए अवतरित होते हैं और भक्तों की इंद्रियों की पकड़ में आ जाते हैं। अब भक्तों की आंखें उनको देख पा रही हैं।
अब भक्तों के कान उनकी मुरली की धुन सुन पा रहे हैं। अब वे आलिंगन दे के अब वे चरण का स्पर्श कर पाएंगे, उनकी त्वचा को स्पर्श का अनुभव हो रहा है, परब्रह्म का स्पर्श। परब्रह्मलिंगम भजे पांडुरंगम। ये यूं खड़ी जो मूर्ति है वो क्या है? वो कोई साधारण थोड़ी है। परब्रह्मलिंगम साक्षात परब्रह्म का ही सगुण साकार रूप है। तो हमारी इंद्रियों की पकड़ में आ जाए उतना अपना साधारणीकरण कर ले, वो है अवतार। और यदि कोई ज्ञानी और निर्गुण निराकार परब्रह्म को ही मानने वाला ये कहने लगे, अरे ये क्या कर रहे हो तुम, उस परब्रह्म को सगुण साकार बना रहे हो, ये क्या कर रहे हो, उसकी महिमा कम कर रहे हो, तो भगवान भी कह देंगे बहू तुम अंदर जाओ, अरे वो ज्ञानियों don't disturb, हम अपने भक्तों के साथ खेल रहे हैं। ये साधारणीकरण कर लेना भगवान की कृपा है, करुणा है, और उसके चलते भगवान अवतार लेते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, तब तब प्रभु धरि विविध शरीरा, और हरहि कृपा निधि, हरहि कृपा निधि सज्जन पीरा। वे कृपा निधि है। संत से किसी ने पूछा कि महाराज भगवान कृपालु है कहते हैं सब लोग, ये कृपा क्या है? तो संत ने बड़ा सुंदर जवाब दिया, भगवान की अपने भक्तों के प्रति जो पार्शियलिटी है, भगवान का अपने भक्तों के प्रति जो पक्षपात है, उसका नाम है कृपा। अरे पार्शियलिटी करते हैं? हाँ, निर्गुण निराकार तो सदा अपनी समता में स्थित रहता है, लेकिन सगुण भगवान पक्षपाती है, पार्शियल है। इसलिए श्री कृष्ण मोर पंख धारण करते हैं। बरहा पीडम नटवर वपुः। पंख को संस्कृत में कहते हैं पक्ष। पंख धारण करते हैं, इसका मतलब पक्षधर है, ये निष्पक्ष नहीं है। कुरुक्षेत्र में जब युद्ध हो रहा है तो श्री कृष्ण निष्पक्ष बनकर के बैठे नहीं रह सकते। विदुर जी चले जाएंगे तीर्थ यात्रा के लिए, बलभद्र जी जाएंगे, कृष्ण नहीं जा सकते। He has to be there.
और किसके पक्ष में? अर्जुन ने मांगा है, अर्जुन ने चाहा है, अर्जुन ने प्रार्थना करी है, इसलिए अर्जुन के पक्ष में, यानी भक्त के पक्ष में। यानी भक्त का पक्ष लेना मतलब धर्म का पक्ष लेना, सत्य का पक्ष लेना, न्याय का पक्ष लेना, क्योंकि भक्त वो है जो कभी असत्य के मार्ग पर नहीं जाएगा, अन्याय की बात नहीं होगी, झूठ की बात नहीं होगी। तो भक्त का पक्ष लेने का तात्पर्य है धर्म का पक्ष लेना, न्याय का पक्ष लेना, सत्य का पक्ष लेना। तो श्री कृष्ण निष्पक्ष बनकर के बैठे नहीं रहेंगे, द्वारका के राजमहल के शयनखंड में आराम नहीं फरमाएंगे। He will be right there in the battlefield of Kurukshetra. Arjun का मार्गदर्शन करते, अर्जुन का रथ चलाते, लेकिन अर्जुन को कहते हैं मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा, लड़ना है तुझे, ये तेरा युद्ध है, मैं शस्त्र उठाऊंगा ही नहीं और तुझे नीचे रखने दूंगा नहीं। ये कृष्ण का काम है। वो नीचे शस्त्र छोड़ दे, गांडीव छोड़ दे तो तुरंत ए तस्मात् उत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृत निश्चय, ये कहने वाले भगवान। तो इसका सीधा साधा मतलब है, भगवान कहते हैं I am with you, I am not for you. मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हारे लिए नहीं हूं। कृष्ण काय म्हणतात, मैं तुझ्याच, वो है ना भिऊ नकोस, मैं तुझ्या पाठीशी आहे, भिऊ नकोस, हे म्हणतात श्री कृष्ण। तो वो शस्त्र उठाएंगे नहीं और हमको शस्त्र छोड़ने देंगे नहीं। उत्तिष्ठ कौन्तेय, यानी पुरुषार्थ करो और मैं तुम्हारे साथ हूं, not for you. इसलिए कहते हैं मनुष्य यत्न और ईश्वर कृपा। मनुष्य को यत्न नहीं छोड़ना चाहिए, प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए, पुरुषार्थ नहीं छोड़ना चाहिए और भगवान को पुकारते रहना चाहिए। तो पक्षधर है भगवान। कृष्ण मोर पंख धारण करते हैं, पक्षधर है। राम जी भी पक्षधर है, राम जी भी मोर पंख धारण करते हैं। मिथिला की पुष्प वाटिका में जब सीता जी ने पहली बार राम जी को देखा तो तुलसीदास जी कहते हैं कि सीता जी ने देखा धनुष बाण धारण किए हैं, पीताम्बर धारण किया है, श्याम तनु है, कमल लोचन है, आजानुबाहु है, मुकुट है, कुंडल है, सुंदर आभूषण है, ये सब ठीक है, लेकिन सीता जी को राम जी बहुत प्यारे लगे। वो क्या देख करके? माथे पर मोर पंख है, फूल गुथे हुए हैं, तो मोर पंख श्री राम जी के मस्तक पर देखकर सीता जी बड़ी प्रसन्न हुई। ये सीता जी की वाटिका है जहां राम और लक्ष्मण फूल चुनने आए हैं, और सीता जी मूर्तिमती भक्ति है, और भक्ति की वाटिका में एक बार भगवान प्रवेश करे तो वह निष्पक्ष नहीं रह सकता, पक्षधर हो जाएगा। ज्ञानियों का ब्रह्म भले ही निष्पक्ष हो, तटस्थ हो, साक्षी हो, दृष्टा मात्र हो, अक्रिय हो, लेकिन भक्ति की वाटिका में आने के बाद वो निष्पक्ष नहीं रह सकता। इसलिए vrindavan में आ गए krishna तो माथे पर मोर पंख है। बरहा पीड़म नटवर वपुः कर्णयोः कर्णिकारं बिभ्रद्वासः कनक कपिशं वै जयंतीं च मालाम। सीता जी की वाटिका में राम जी आए तो पक्षधर मोर पंख लेना, स्वीकार करना, माथे पे धारण करना, ये भक्ति की वाटिका में प्रवेश का पास है। ये पास ना हो तो प्रवेश नहीं। तो कृपा का मतलब क्या है? बोले भगवान का अपने भक्तों के प्रति जो पक्षपात है, और इसलिए तो परित्राणाय साधुनाम और विनाशाय च दुष्कृताम अवतार होता है। यदि ये निष्पक्ष रहेगा, भक्तों का भगवान निष्पक्ष बना रहेगा, तो क्या परित्राणाय साधुनाम विनाशाय च दुष्कृताम ये कार्य हो सकता है? और यदि कोई कहे कि ये पक्षपात क्या भगवान को शोभा देता है? Of course yes. जब जब धर्म की हानि होती है, न्याय नहीं रहता, धर्म नहीं रहता, सच्चाई नहीं रहती, और असुर बहुत बढ़ जाते हैं, गुंडे, अधार्मिक लोग, पापी लोग बहुत बढ़ जाते हैं। वो इतना अत्याचार करते हैं, इतना अन्याय करते हैं, और वे सीधे ही विप्र धेनु सुर धरणी, विप्र ब्राह्मणों को ही नहीं, विप्र यानी विवेक प्रधान जीवन जीने वाले सज्जनों को, गायों को, देवताओं को, धरणी को, सबको दुखी करते हैं। और जब वे सब लोग भगवान को प्रार्थना करते हैं, बचाइए, त्राहि माम त्राहि माम। इसलिए गए ना कल कथा में, परसों वाली katha में हमने देखा krishna जन्म की katha में कि गाय का रूप लेकर धरणी devi गई, सब देवता गए, सब लोग भगवान से प्रार्थना करे बचाओ। और तब भगवान ये कहेंगे, शेष की सैया में थोड़ी देर सोए थे, उनको जगाया। लक्ष्मी जी चरण दबा रही है, सुनते हो जी कोई मिलने आया है।
अब भगवान सोने दे रहे, अरे कोई मिलने आया है, अब कौन आया बिना अपॉइंटमेंट के, मैं आराम में हूं पता नहीं है। या ससुरारी में ये समुद्र भगवान के ससुर जी लगते हैं, क्योंकि लक्ष्मी समुद्र की पुत्री है, सिंधु सुता। तो समुद्र में सो रहे हैं, इसका मतलब ससुरारी में आराम फरमा रहे हैं। और जब ससुरारी में जाता है तो जमाई बाबू को कोई चिंता नहीं होती, कोई कुछ काम करने नहीं देता, सब लोग उनकी सेवा में। बोले ये सब देवता आए हैं, ब्रह्मा जी भी है, शंकर जी भी है। ओ अच्छा, बैठ गए। और ये कल्पना करो तटस्थ भगवान की, बैठ गए, बैठे बैठे, हाँ क्या है भाई? तो सब लोगों ने कहा कि प्रभु पाप का भार बहुत बढ़ गया, अत्याचार इतना कर रहे हैं सब असुर, और सब संत लोग जो भक्त लोग हैं सब दुखी हो रहे हैं। हाँ तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं? तटस्थ भगवान बोले आप हमारी मदद करिए। भाई देखो हम तो एकदम तटस्थ हैं, हम निष्पक्ष हैं, हम तो केवल साक्षी मात्र, हम दृष्टा मात्र। So I am sorry, I can not help you. मैं तटस्थ, मैं किसी का पक्ष नहीं लूंगा, I am sorry कह करके फिर से शेष की शैया में सो गए। ऐसे भगवान को आप भजोगे? लेकिन भगवान ऐसा नहीं करते। वो तुरंत कहेंगे यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। मैं अपने अंश समेत यदुवंश में प्रकट होऊंगा। और वे आ जाते हैं। किन के लिए आ जाते हैं? वही भगत भूमि भूसुर सुर विसुर हित लाग कृपाल। देवताओं, गायों, ब्राह्मणों, भक्तों, उन सब के लिए भगवान आ जाते हैं। फिर वो तटस्थ नहीं रह सकते। वो आते ही क्या काम करते हैं? मोर पंख को अपने सिर पर धारण करना। तो भगवान आए और माथे पर मोर पंख धारण कर लिया है, इसका मतलब है भक्तों की पार्टी के हैं हम, इनके सपोर्टर है। खबरदार किसी ने नाम लिया इनका तो, और जो भी सताएगा देख लूंगा उन्हें। ये पक्षधर krishna है, इसलिए मोर पंख धारण करते हैं।
तो तब तो यहां तक कि पांडवों ने krishna को विष्टि के लिए भेजा, तो यहां तक कि आधा राज्य न दे तो कोई बात नहीं, 5 पांडव है, 5 गांव भी दे देते हैं, जाने दो, झगड़ा नहीं करना, वो लोग ज्यादा ले जाए, ठीक है भाई, 5 गांव दे दो, नहीं दिया। krishna विष्टि के लिए आए थे, कह दिया krishna को, पांडवों से कह दो वसुंधरा वीर भोग्या है, भीख मांगकर कोई भूपति नहीं बन सकता। 5 गांव की बात छोड़ो, सुई की नोक के बराबर जमीन मैं बिना युद्ध के नहीं दूंगा। तो श्री krishna ने अर्जुन को युद्ध करने के लिए, लड़ने के लिए तैयार किया, उकसाया। ये क्या है? सज्जनता को सक्रिय करने का प्रयास। और सज्जनता यदि सक्रिय हो जाए और संगठित हो जाए तो आप कुरुक्षेत्र में देखिए, कौरवों की सेना 11 अक्षौहिणी के है, पांडवों की सेना केवल 7 अक्षौहिणी की। कौरव 100 है, पांडव केवल 5। लेकिन सज्जनता सक्रिय हो जाए और संगठित हो जाए, पांचों पांडवों का संगठन और पांचों पांडव सक्रिय हो गए, श्री krishna उनके साथ विजय को प्राप्त हुए। विजय संख्या सापेक्ष नहीं है, विजय सत्य सापेक्ष है। विजय यदि संख्या सापेक्ष होता तो कौरव विजयी हो जाते, उनकी संख्या ज्यादा है, उनकी सेना भी बड़ी है, लेकिन विजय सत्य सापेक्ष है। पांडव सत्य की राह पर है। कहने का तात्पर्य, केवल सत्य के राह पर चलने वाले, सत्य के लिए अपने आप को समर्पित करने वाले, सत्य के हुए हैं जो जन, वे सज्जन। वे सज्जन केवल दो बातें हो, केवल सज्जन हो ये नहीं चलेगा, सक्रिय भी हो और संगठित भी हो तो परास्त हो सकती है दुर्जनता, चाहे कितनी ही बलवान क्यों न हो, कितनी बड़ी संख्या में क्यों न हो, लेकिन वो परास्त हो सकती है। और श्री krishna का अवतार कार्य ये है, श्री राम का भी अवतार कार्य यही है। रावण को मारने के लिए राम प्रकट नहीं हुए, राम से पहले रावण को परास्त करने वाली शक्तियां पृथ्वी पर विद्यमान थी।
दशरथ कोई सामान्य व्यक्ति नहीं थे, जनक कोई सामान्य व्यक्ति नहीं थे। उस वक्त परशुराम, वशिष्ठ, विश्वामित्र, अरे दक्षिण से उत्तर की ओर उन आसुरी शक्तियों को आगे बढ़ने से यदि किसी ने रोका है तो दंडकारण्य में अगस्त्य दीवार बनकर के खड़े हो गए। अगस्त्य महाप्रतापी पुरुष। ये तो बड़े राजाओं की और बड़े ऋषियों की बात हुई। अरे किष्किंधा का बानर, वो वाली, उसने रावण को 6 महीने तक बगल में दबाया था। रावण किस खेत की मूली है? राम से पहले रावण को परास्त करने वाली शक्तियां समाज में विद्यमान थीं, लेकिन समस्या ये कि उनमें से कुछ शक्तियां निष्क्रिय, कुछ शक्तियां ही सक्रिय थीं, और उसमें भी समस्या ये कि जो शक्तियां सक्रिय थी उनमें संगठन नहीं था। राम जी आए और जो लग्न की लीला है ना, विवाह की लीला, वो इन शक्तियों को, सक्रिय शक्तियों को संगठित करने के लिए। नहीं तो सीताराम तो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन विवाह की लीला भगवान की, इसलिए विवाह, लग्न करना, संलग्न करना, जोड़ना, संगठित करना, इसलिए कहानियों का आनंद तो लो, कथाओं का आनंद बिल्कुल लो, लेकिन उन कथाओं के पीछे क्या संदेश है वो पकड़ो। भक्तों के लिए मेरे ठाकुर ने ऐसा रूप बनाया। ब्रह्मानंद जी कहते हैं मेरे मन को तो बहुत भाया ये मोर मुकुट बंसीधारी, पीताम्बरधारी, वंशी विभूषिता करान नवनीरदाभात पीताम्बरात अरुण बिंब फलाधरा पूर्णेन्दु सुंदर मुखात अरविंद नेत्रात कृष्णात परम किमपि तत्त्वमहं न जाने। तो आंखों का विषय बन गए। ऐसा रूप बनाया भगवान ने कि अब आंखें एक बार देख लें तो फिर उन्हीं को देखना चाहती है, सिवाय उनके अब और कुछ देखने का मन नहीं करता। बावरी सो जरी जाय अखियां, जो सांवरो छाड़ी निहारती गोरो। एक बार क्या कान में वो मधुर आवाज पड़ गई, एक बार कर्ण कुहरों से क्या वो मधुर वेणु की ध्वनि प्रवेश करके मन को छू गई कि फिर निशम्य गीतम तदनंग वर्धनम व्रजस्त्रियः कृष्ण गृहीत मानसा।
आकर्ण वेणुरणितम, मन बार बार उसी को सुनना चाहता है। चरण दौड़ कर अब उन्हीं की ओर जाना चाहते हैं, हाथ उन्हीं की सेवा में लगे रहना चाहते हैं, मस्तक उन्हीं को झुकता रहता है। सब इंद्रियों का विषय वे ही हो गए। अब जिह्वा नाम भी लेती है बार बार तो उन्हीं का लेती है। तो इस प्रकार अपना साधारणीकरण कर लेना, ये अवतार है, अवतरण। और श्रीमद् भागवत तो इस प्रकार के 24 अवतारों की katha है। वो कोई यदि ये कहे कि भाई तुम्हारे भगवान को भी जन्म लेना पड़ता है, ये कैसा भगवान है? कहना चाहिए लेना नहीं पड़ता, लेता है। क्यों? कृपालु है। जीव को कर्मवश किसी मां के गर्भ में आना पड़ता है, भगवान करुणावश किसी मां के गर्भ में आते हैं। जीव कर्मवश आता है, भगवान करुणावश आते हैं। भगवान करुणा वरुणालय। तो भगवान भक्तों के लिए आते हैं अवतार लेकर। देखो ब्रजवासियों को क्या आनंद दे रहे हैं। फिर से तनिक चलो नंदालय में, ठाकुर जी क्या लीला कर रहे हैं, आओ katha प्रसंग से जुड़ो। शुकदेव जी सुना रहे हैं। एकदा गृहदासीषु यशोदानंदगेहिनी कर्मांतर नियुक्तासु निर्ममंथ स्वयं दधि। एकदा, अथ और एकदा ये दोनों मंगलवाचक शब्द है। एकदा भगवान के विशेष अनुग्रह का दिन है, आज ठाकुर जी की विशेष कृपा उतरने वाली। एक संत कहते हैं एकम ब्रह्म एकम कृष्णम ददाति, जो उसको देने वाली है वो यशोदा एकदा। उस एक ईश्वर को सगुण साकार के रूप में दिखा देने वाली वो एकदा यशोदा। एकदा गृहदासीषु, यशोदा मैया ने सोचा कि मेरे घर में इतना माखन है, छाछ है, घी दूध दही माखन सब है, और मेरा लाला मेरे घर में भरपेट नहीं खाता, अड़ोस पड़ोस के घरों में जाकर माखन चुराता है, खाता है। गोपियां आती हैं मेरे पास शिकायत करने।
कन्हैया तो कहते थे मैया शिकायत तो ये झूठी झूठी कर रही है, हकीकत में शिकायत करना तो बहाना है, मुझे देखने आती है, बिना मेरे रह नहीं सकती, तो कोई ना कोई बहाना बनाकर आ जाती। यही था, शिकायत तो बहाना था, krishna का दर्शन करने आ जाती। आज मैया ने सोचा कि गोपियों के घरों में जाकर के श्री krishna माखन चुरा के खाते हैं, मेरे घर में इतना सारा है, यहां क्यों नहीं खाते। एक बात समझ में आई कि गोपियां स्वयं दधिमंथन करती हैं, माखन तैयार करती हैं, मेरे घर में नौकर चाकर दास दासी है, वे सब माखन तैयार करते हैं। भगवान की सेवा दूसरों से कराने से अच्छा है स्वयं करें। तीन प्रकार से सेवा होती है, वित्तजा, तनुजा, मानसी। वित्त से, धन से भगवान की सेवा करें, धन को भगवान की सेवा में लगाएं, ये वित्तजा सेवा। हम स्वयं अपने शरीर से भगवान की सेवा करें, तनुजा सेवा। और मन भगवान में लगा रहे, ये मानसी सेवा। मानसी सा परामता, मानसी सेवा श्रेष्ठ है। तत्सिद्ध्यै तनु वित्तजा, मानसी सेवा सिद्ध होए, इसलिए वित्तजा और तनुजा सेवा ये साधन है। लेकिन उसमें भी वित्तजा से तनुजा सेवा श्रेष्ठ है और उससे भी मानसी सेवा श्रेष्ठ है। मां ने विचार किया आज मैं स्वयं दधि मंथन करूंगी। दास दासियों को अन्य कार्यों में लगाया और मां स्वयं दधि मंथन करने बैठी। आज मैं अपने लाडला के लिए माखन तैयार करूंगी। भोर सुबह मां यशोदा ने स्नान किया, रेशमी सफेद साड़ी परिधान किया, उसके ऊपर करधनी, कंदोरो, सुंदर आभरण, श्रृंगार किया मां यशोदा ने। मां यशोदा घर में भी एकदम अच्छी सुघड़ बंठन के रहती है। लाला है ना घर में, वो अपनी मां को देखे प्रसन्न हुए। यशोदा मैया श्रृंगार करके घर में और फिर दधिमंथन के लिए बैठी। दधिमंथन करते समय श्री krishna के बाल चरित्रों का स्मरण कर रही हैं मैया और उन चरित्रों का गायन कर रही है। तानी अगायत। अब आप दधिमंथन कर रही यशोदा मैया का दर्शन करो। शुकदेव जी ने शब्द चित्र दिया है। यशोदा मैया गोरी है, अच्छी हाइट है, दिखने में भी सुंदर है, जाजरमान व्यक्तित्व लागे। वो गोरी गोरी यशोदा मैया, तंदुरुस्त शरीर, और गोरे तंदुरुस्त शरीर पर मैया ने रेशमी सफेद साड़ी पहनी है, उसके ऊपर करधनी, हाथ में कंगन, कान में कुंडल, गले में आभरण। दधि मंथन जब कर रही है मैया, तो दधि मंथन करते समय एक लास्य, एक नृत्य है, यूं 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 नाच रही, तो कान के दोनों कुंडल हिल रहे हैं, हाथ के कंगन की छन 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 आवाज आ रही, आवाज हो रही है, मधुर ध्वनि हो रही है। और वो मथानी दधिमंथन कर रही थी, तो मथानी मटके में घूम रही है, तो घम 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 ये आवाज, ये वादन हो रहा है। और मैया स्वयं दधिमंथन करते समय श्री कृष्ण के बाल चरित्रों का गायन कर रही है, तो वादन के साथ वहां गायन भी हो रहा है। तानि अगायत बाल चरितानि अगायत। और मैया दधिमंथन कर रही है तो नृत्य भी हो रहा है। तो गायन, वादन और नृत्य संगीत की तीन विधा है। ये तीनों विधाएं यहां पर है। थोड़ा और दर्शन करो। कान के कुंडल हिल रहे हैं, हाथ के कंगन मधुर रव कर रहे हैं, और पुत्र स्नेह के चलते मैं अपने लाला के लिए माखन तैयार करूंगी। पुत्र के प्रति स्नेह के चलते मैया के दोनों थन से दूध स्रवित हो रहा है स्नेहाधिक्य के कारण। पुत्र स्नेह स्नुतकुच युगम। कान के कुंडल सांख्य और योग दो दर्शन है, ज्ञान की बात। हाथ के कंकण कर्म का दर्शन, कान मतलब श्रुति ज्ञान, हाथ के कंकण कर्म, और छाती से दूध का अपने आप स्रवित होना, ये भक्ति का दर्शन है। तो ज्ञान, कर्म और भक्ति तीनों का दर्शन है। रेशमी सफेद साड़ी मैया ने पहनी है, वस्त्र वासना का प्रतीक है। यहां रेशमी वस्त्र है, पवित्र वासना। और सफेद रंग की साड़ी है, सात्विक रंग है, सफेद रंग सत्व का रंग है। तो सात्विक वासना, शुभ वासना, सदवासना, क्या आज मैं अपने लाला के लिए स्वयं दधि मंथन करके माखन तैयार करूंगी, यही है शुभ्र वासना। सरस्वती भी या शुभ्र वस्त्रावृता, करधनी है कमर पर। पृथु कटी तटे, मां का कटी भाग पृथु है, बड़ा है, बड़ी उम्र की है यशोदा मैया। अब वो पतली कमर तो नहीं है। पृथु कटी तटे बिभ्रति सूत्रनद्धम, और उसके ऊपर सूत्र कसना, बांधना, या तो करधनी, कंदोरा, मराठी में क्या बोलते हैं, बांधते हैं कमर पर। यह संयम का प्रतीक है। जो भी भगवत सेवा करने के लिए बैठे उसके जीवन में संयम होना चाहिए। मन का, इंद्रियों का, मन का संयम शम, इंद्रियों का संयम दम कहलाता। शम और दम ये हो। एक और दर्शन करो। कहते हैं भगवान की सेवा मन कर्म वचन से करनी चाहिए। यहां यशोदा मैया ठाकुर जी की सेवा मन कर्म वचन से कर रही है। मन से स्मरंती, वचन से तानी अगायत, और कर्म से बोले दधि निर्मंथने काले, दधि मंथन कर्म हो गया। मन से भगवान की बाल लीलाओं का स्मरण, तो ये मन से सेवा हो गई। और उन चरित्रों का गायन तानी अगायत, ये वचन से सेवा हो गई। अब एक ही श्लोक, लेकिन महापुरुषों ने अनेक रूप से इसका दर्शन कराया।
जब दधिमंथन कर रही थी मैया, श्री कृष्ण जहां सोए थे जागे, प्रातः काल है। श्याम सुंदर ने आंखें मली, आंखों का काजल गाल पर कपोल पर फैल गया और ठाकुर जी पलंग से नीचे उतरे। छोटे से श्याम सुंदर देखा तो मैया दधिमंथन कर रही है, मीठा मीठा गा रही है। ओ आज मैया मेरे लिए दधिमंथन कर रही है। श्याम सुंदर चल करके आए मैया के पास। गृहीत्वा दधिमंथानम, मथानी को पकड़ लिया। मैया मोए भूख लग रही है, दूध पिलाओ। मैया ने मंथन बंद किया। अच्छा उठ गए लाला, आओ बेटा दूध पीना है कन्हैया को। मैया ने बंधन छोड़ा, कन्हैया को गोद में लिया, हृदय से लगाया, चूमा, बहुत प्यार किया और फिर मैया दूध पिलाने लगी। ठाकुर जी मानो कह रहे हो, मैया शास्त्रों वेदों उपनिषदों सबका मंथन करने दो बड़े बड़े मनीषियों को, मनीषा की मथानी लेकर के, लेकिन उससे जो तत्व प्राप्त होता है वो तत्व तो मैं ही हूं। वेद तत्व तो भगवान ही है और मैं तो तुमको प्राप्त ही हूं, मैं तुम्हारे प्रेम का भूखा हूं, मैया तुम तो मुझे अपना दूध पिलाओ। दधि मंथन छोड़ करके मैया दूध पिलाने लगी श्री कृष्ण को। अब कन्हैया दूध पी रहे हैं मैया का और मैया सहला रही है श्री कृष्ण के बांके बालों को और ठाकुर जी के मुखारविंद को निहार रही है। मैया की दृष्टि श्री कृष्ण के ऊपर, लेकिन श्री कृष्ण चपल हैं, उनकी दृष्टि मां के घर में सब जगह घूम रही है, इधर उधर घूमते दूध पी रहे हैं, मां के थन से मुंह लगा हुआ है, दूध भी पी रहे हैं और चपल के नयन चारों ओर घूम रहे हैं। देखा यशोदा मां ने चूल्हे के ऊपर दूध रखा था गर्म करने, उसमें उफान आया है और दूध गिर रहा है अग्नि में। अब दूध में उफान क्यों आया, इसको लेकर भागवत के विद्वानों ने अनेक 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 भाव प्रकट किए। देखो अभी कह रहा था जब मिट्टी खाई तब कि मैं भोगता नहीं हूं, और देखो कैसा पुछ पुछ करके पी रहा है।
दूध ने तो सोचा था कि अरे अब तो हमको इनके पेट में जाने का अवसर ही नहीं मिलेगा, क्योंकि ये भोक्ता नहीं है, ये बता दिया उन्होंने। जब मिट्टी खाई, कल की katha याद करो, भगवान ने ब्रह्मांड का दर्शन कराया और क्या कहा? मैं भोक्ता नहीं हूं, मिट्टी मैंने नहीं खाई, ना हम भक्षितवान अम्ब, यानी मैं भोक्ता नहीं हूं। यदि ये भोक्ता ही नहीं है तब तो हमको इनके अंदर प्रवेश का अवसर ही नहीं मिलेगा। लेकिन जब देखा कि मैया का दूध तो ये पुछ पुछ करके पी रहे हैं, तो हमको भी इनके उदर में जाने का चांस है। खुश हो गया दूध और उफान आया। या तो दूध ने सोचा हमको भी भगवान भोग लगा ले हमारा भी, लेकिन क्या करें, भगवान का मुख तो वहां मैया के थन से लगा हुआ है, मैया के दूध का भोग लगा रहे हैं, लेकिन हमको भी जाना है भगवान के अंदर, भगवान हमारा भी स्वीकार करें, भोग लगावे हमारा, तो क्या करें। दूध ने सोचा हमारे नीचे अग्नि है, ये अग्नि भी भगवान का ही मुख है, अग्नि भगवान के मुख रूप है, मुखाद अग्नि रजायत, इसलिए उफान आया और दूध अग्नि में गिरने लगा, ये भगवान के ही मुख में प्रवेश कर रहा है, इसलिए उफान आया। या तो इसलिए उफान आया कि दूध ने सोचा अरे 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 मां का दूध पीते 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 ये पूरे तृप्त हो गए, इनका पेट भर गया, फिर तो हमारा चांस ही गया, ये वहां तृप्त हो जाएंगे, ये नहीं चलेगा। इसलिए दूध ने सोचा कि चलो उफान आएगा, हम ऊपर उठें, उफान आए तो मां का ध्यान जाएगा, तो श्री krishna को अतृप्त छोड़ करके मां हमको उतारने के लिए दौड़ेगी और krishna के पेट में थोड़ी जगह बचेगी तो अपना चांस रहेगा उसके पेट में जाने का। बहुत सारे भाव हैं कि क्यों उफान आया। भगवान ने देखा कि दूध गिर रहा है अग्नि में, ठाकुर जी ने मैया के थन से थोड़ा अपना मुंह हटाया, मैया की ट्योढ़ी को यूं पकड़ा, मैया की है गोद में सोते हुए मैया की ट्योढ़ी को पकड़ करके कन्हैया पूछे, मैया एक बात पूछूं? बोले पूछो कन्हैया। बोले तो है पूत प्यारा है कि दूध? मैया समझ गई कन्हैया के पूछने का अभिप्राय, और जैसे ही पूछा कि तो पूत प्यारा है कि दूध, तो मैया को याद आ गई, अरे दूध रखा था गर्म करने चूल्हे पर। जैसे ही दृष्टि वहां गई, दूध में उफान आया, गिर रहा है अग्नि में, तो मुंह से तो बोली पूत, लेकिन पूत को छोड़कर बचाने दौड़ी दूध।
अतृप्तम उत्सृज्य, श्री krishna को अतृप्त छोड़ करके मैया दौड़ी दूध को उठा बचाने। अतृप्तम उत्सृज्य जवेन सायया उत्सिच्यमाने पयसित्वधिश्रिते। अब देखो, कामना की पूर्ति में जब बाधा उत्पन्न होती है तो क्रोध आता है। कामात क्रोधो भी जायते। और श्री krishna को अतृप्त छोड़ करके मैया दौड़ी तो krishna को क्रोध आ गया। मुंह से बोल रही है पूत, लेकिन बचाने दौड़ी दूध। यशोदा ने ऐसा क्यों किया? तुम लोग शंका कर सकते हो कि करनी में और कथनी में भेद है, और भगवान की मां की करनी कथनी में भेद हो तो जिसकी करनी कथनी में भेद हो उसकी इज्जत नहीं होती। एक जगह एक उपदेशक प्रवचन कर रहे थे, वो बड़ा बड़ा सुंदर प्रवचन कर रहे थे महात्मा, तो किसी ने कह दिया कि महाराज क्षमा करना, आप बोलते बहुत बढ़िया बढ़िया हो, लेकिन हमने आपके जीवन को नज़दीक से देखा, आपके जीवन में आचरण ने हमने नहीं देखा। बोलते हो बहुत ऊंचा ऊंचा, लेकिन आपका खुद का आचरण वैसा नहीं है। बोलते तो हो लेकिन आचरण क्यों नहीं करते? तो महात्मा बहुत चिढ़ गए, समझ क्या रखा है तुम लोगों ने, हमसे ऐसा कहते हो? अरे बोले भी हम और आचरण भी हम करें, सब कुछ हम ही करें, हम काम बांट लेते हैं, बोलेंगे हम, आचरण करो तुम। वाह। तो करनी कथनी में भेद हो तो क्या इज्जत होगी? यहां देखा जाए तो यशोदा की करनी कथनी में भेद लगता है कि मुंह से तो बोली पूत, लेकिन बचाने दौड़ी दूध। तो पूत प्यारा है कि दूध? भगवान के सामने इस प्रकार बोलना और फिर करनी कथनी में भेद ना। मैया यशोदा की करनी कथनी में भेद नहीं है। मैया जो बोली है कि कौन प्यारा है पूत, तो बिल्कुल सही कह रही है। खा है वो गंगी गाय का दूध है। कन्हैया या तो मैया का दूध पीते हैं या गंगी गाय का दूध पीते हैं। मैया ने सोचा ये सारा दूध चूल्हे में अग्नि में बह जाएगा, फिर कन्हैया मांगेगा तो मैं क्या दूंगी। श्री krishna के लिए ही दौड़ी है दूध को बचाने। देखो वैष्णव सारी संपत्ति भगवान की है ये मानता है, और इसलिए संपत्ति की रक्षा भी करता है, क्योंकि ये भगवत सेवा के लिए।
इसलिए वो संपत्ति कमाता भी है, संपत्ति को बढ़ाता भी है, या संपत्ति की व्यवस्था करता है, संपत्ति की सुरक्षा के लिए सोचता है। ये सब भगवत सेवा के अंतर्गत है। जब तुम्हारे मन में ये भावना दृढ़ हुई कि ये सब ठाकुर जी का है, तो पूत के लिए ही दौड़ी है बचाने दूध, क्योंकि ये दूध भी पूत के लिए है। तो मैया की करनी कथनी में भेद नहीं है। कन्हैया को गुस्सा आया, इस मटके में उस दूध के ही सारे संतान हैं, क्योंकि दूध से ही दही, छाछ, माखन सब मटके में। गुस्सा उतरा मटके पर, एक पत्थर उठाया, दे मारा मटके पर, फोड़ दिया मटका। मटका फूट गया, मथानी गिर गई, छाछ बह गई, माखन बिखर गया। अब जब बच्चे गुस्सा करते हैं तो फिर ऐसा उपद्रव करते हैं, फेंकेंगे कोई भी चीज इधर उधर से, नुकसान करेंगे। अब भूख तो लग ही रही थी श्याम सुंदर को, तो बिखरे हुए माखन को श्याम सुंदर ने यूं दोनों हाथों से समेटा और फिर भोग लगाते हुए चले गए। देखो माखन सफेद सफेद, सत्व रंग, सत्व का रंग सफेद, कन्हैया के हाथ की हथेलियां लाल लाल गुलाबी, रजोगुण का रंग, और श्री कृष्ण का शरीर जो है वो श्याम है, तमोगुण। तो सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण तीनों का दर्शन हो रहा है। हाँ, त्रिगुणात्मिका प्रकृति। तो ठाकुर जी भोग लगाते हुए वहां से चले गए और यहां यशोदा ने जैसे ही दूध को उतारा, यहां दूध बचाया और वहां धमाका सुनाई दिया। अरे क्या हुआ कन्हैया? दौड़कर मैया वहां आई तो साहब तो थे नहीं, पराक्रम करके भाग गए थे। और यहां मैया ने जो देखा, मटका फूटा हुआ, छाछ बह गई है, माखन बिखर गया। अच्छा, तो आज मेरे घर में उधम मचा। गोपियां कहती थी रोज, मैं मानती नहीं थी, आज तेरी खैर नहीं। लकड़ी उठाई मैया ने और दौड़ी कन्हैया के पीछे। मैया के चरण के नुपुर जब मैया दौड़ी तो छन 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 करने लगे, तो वो ध्वनि कन्हैया के कान में गई। पीछे देखा तो मां हाथ में लकड़ी लेकर के आ रही। बोले भागो भैया यहां से। आगे आगे कन्हैया, पीछे पीछे मैया। ऐसा भगाया ऐसा भगाया मैया को, थोड़ी देर में मैया थक गई। तंदुरुस्त शरीर है मां का, दुबली पतली नहीं थी, डाइट नहीं करती थी। मैया थक गई, सांस फूल गई।
शरीर पसीना पसीना हो गया, साड़ी भीग गई, एक जगह बैठ गई, रो पड़ी। जब बच्चे बहुत सताते हैं तो माँ बेचारी क्या करती, रोती। तो कन्हैया थोड़ी देर तो श्याम सुंदर दूर खड़े रहे, मैया को देखा रो रही है, तो फिर पिघल गए। धीरे से मैया के पास आए और मैया के गले में हाथ डाल के मैया की गोदी में अपना घुटना टिका के और दूसरे हाथ से मैया के गाल से आंसू पोंछते, मैया तू रो मती, ले मैं तेरे पास आ गया। पिछाड़े पिछाड़े भागी तो krishna पकड़ में नहीं आए, लेकिन एक जगह बैठकर रो दी तो krishna स्वयं पकड़ में आ गए। भगवान के पीछे भागने से भगवान नहीं मिलते। जहां बैठे हो वहां प्रेम से कीर्तन करो, दो आंसू बहाओ, ठाकुर जी स्वयं पकड़ में आ जाते। इसलिए कबीर हंसना दूर कर रोने से कर प्रीत। इसलिए नाम लो भगवान का, जहां हो, जिस देश में, जिस भेष में रहो। जिस मैया जहां बैठी है आंसू बहाती रही, श्री krishna स्वयं मां की गोद में आ गए। मां ने पकड़ा श्री krishna को और उखल के साथ बांधा। जितने दाम ले आई, रस्सियां ले आई, सब दो अंगुल कम पड़े। दाम, रस्सी, संस्कृत में कहते हैं गुण। मैया गुण से बांधना चाहती है अपने लाला को। क्यों? हर मां अपने लाला को गुण से बांधना चाहती है कि वो गुणवान बने, ये मां चाहती है, क्योंकि गुणवान को ही यश मिलता है। और ये यशोदा है, यशांसि ददाति इति यशोदा। मां गुण देती है, मां संस्कार सिंचन करती है, बालक को गुणवान बनाती है मां को। यही मां का उद्देश्य है। तो वैसे तो गुण के द्वारा निर्गुण को बांधना मुश्किल है, परंतु जब मां थक गई, भगवान कृपा पूर्वक बंध गए। भगवान बंध गए, ये दामोदर ठाकुर जी हो गए, दामोदर लीला है। उखल के साथ बांध दिया। क्यों? ये चोरी वोरी करने के काम में ये उखल तेरी सहायता करता है। तो मुख्य अपराधी को भी पकड़ा और उसके जितने साथी संगी थे सबको पकड़ा जाता है ना। बोल और तेरे कौन सागरित है? क्योंकि ये उखल के ऊपर चढ़ करके ही माखन नीचे उतारते थे, इसलिए उखल के साथ बांध दिया। मैया चली गई घर में। अब रोने की बारी कन्हैया की थी, रोते रहे, मैया हमको छोड़ दो, अब हम ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन मैया ने एक न सुनी। मैया भूख लग रही है, हमको दूध पिलाओ। बोले आज भूखा रहे, दिन भर भूखा रहे, कुछ खाने को नहीं मिलेगा। बड़ा उपद्रव करता है, शिकायतें सुन सुन करके मेरे कान पक गए, आज मेरे घर में उधम मचाया। गोपियां कहती थी, मैं मानती नहीं थी।
यशोदा जी चली गई। देखो यही प्रेम है। प्रेम केवल माथे पे हाथ नहीं रखता, और प्रेम से केवल हाथ, माथे से हाथ सहलाता है, माथा सहलाता ही नहीं है प्रेम हाथ से। प्रेम कभी थप्पड़ भी मारता है। प्रेम केवल खिलाता ही नहीं, प्रेम कभी भूखा भी रखता है। प्रेम बांधता है। बंध गए भगवान। अच्छा, श्री कृष्ण ने देखा आंगन में यमलार्जुन दो वृक्ष खड़े हैं। ठाकुर जी ने सोचा ये शापित हैं। प्रभु ने सोचा इनको मुक्त करें, इनका उद्धार करें। देखो ठाकुर जी बंधन में हैं और तब काम करते हैं मुक्ति का। भक्त भगवान को बांध लेते हैं और जब भगवान भक्तों की भक्ति से प्रेम से बंध जाते हैं तो बंधे हुए भगवान क्या काम करते हैं? बोले भक्तों को मुक्त करने का। आगे आगे कन्हैया चले, पीछे उखल को घसीटते हुए। यमलार्जुन के वृक्ष के नीचे बहुत कम जगह बची थी, उसमें से श्री कृष्ण निकल गए, आगे बढ़ गए और पीछे उखल वो निकल नहीं पाया, कम जगह थी, फंसा। और जैसे ही कृष्ण आगे बढ़े, दोनों वृक्ष जड़ से निकलकर उखड़कर धराशायी हो गए। उसके मूल से दो दिव्य पुरुष प्रकट हुए, वे थे नलकुबर और मणिग्रीव। रुद्र के अनुचर हैं, कुबेर के पुत्र हैं। कैलाश के रमणीय उपवन में वारुणी मदिरा पी करके स्त्रियों के साथ जल क्रीड़ा कर रहे थे। वहां देवर्षि नारद पहुंचे। स्त्रियों ने लज्जा से वस्त्र पहन लिए। इन दोनों, एक तो कुबेर के बेटे, धनवान बाप के बेटे, तो पैसे का अभिमान। रुद्र के अनुचर, ऊंची पोस्ट पर, तो सत्ता का अभिमान। वारुणिम मदिराम पित्वा, व्यसनी है, नशा है। स्त्री जनैरनुगायत भी, स्त्रियों के साथ विहार कर रहे थे, अय्याशी है। तो जवानी में ये चार बातें आती है, पैसे का अभिमान, सत्ता का अभिमान और व्यसन और व्यभिचार। तब आदमी साधु संतों का भी अपमान करने लगता है। देवर्षि नारद ने क्रोध करके शाप दिया, जड़ झाड़ की तरह खड़े रहे, जाओ दोनों झाड़ हो जाओ।
दोनों ने क्षमा मांगी। तब नारद जी ने कहा, वृक्ष बनोगे वो भी नंद जी के आंगन में, ठाकुर जी तुम्हारी छाया में खेलेंगे। अब ऐसा झाड़ बनना हो तो कबूल होना चाहिए भैया, ये शाप नहीं, ये अनुग्रह है। झाड़ तो बने, वृक्ष तो बने, लेकिन यदि छाया में श्री कृष्ण खेलने वाले हों तो इससे बढ़कर के उस योनि का श्रेष्ठ फल क्या हो सकता। तो आज नारद के वचन को सत्य करने के लिए भगवान ने नलकुबर और मणिग्रीव दोनों का उद्धार किया। क्यों उद्धार किया नलकुबर मणिग्रीव का? बोले, एक तो नारद के वचन को सत्य करने के लिए, दूसरा कारण ये वृक्ष योनि में है। ये वृक्ष योनि जो है वो परोपकार की है। सरोवर तरुवर संत जन चौथा बरसे में परमार्थ के कारण चारों धरिया देह। परोपकारी है वृक्ष, स्वयं धूप सहन करके कन्हैया की गायों को छाया देते हैं, गायों की सेवा करते हैं। जो पत्थर मारे उनको फल देते हैं वृक्ष। तो ये परमार्थ की बात है, इसलिए भगवान ने उनके ऊपर अनुग्रह किया। तीसरी बात, कोई भी गोकुल में आता और पूछता किसी से कि भाई नंद जी का घर कहाँ है, हमको श्री कृष्ण का दर्शन करना है। तो गोकुल के लोग बताते, ये दो यमलार्जुन के वृक्ष जो ऊंचे खड़े हैं, बस वही नंद जी का घर है, चले जाओ। और यमलार्जुन को देखते हुए, उस वृक्ष को देखते हुए लोग नंद जी के घर पहुंचते और श्री कृष्ण का दर्शन करते। तो भगवत दर्शन के लिए आने वाले वैष्णवों की इस प्रकार से ये दोनों सहायता करते थे, इसलिए भी भगवान ने दोनों पर अनुग्रह किया। तो जो वैष्णवों की सेवा करे, जो गायों की सेवा करे और जिस पर देवर्षि नारद का इस प्रकार अनुग्रह हो, तो भगवान ने भी अनुग्रह किया, दोनों को शाप मुक्त कर दिया। दोनों भगवान की स्तुति किए। हे प्रभु, हमारी वाणी आपके गुणानुकथन में लगी रहे, हमारे हाथ सदा आपकी सेवा में, सिर झुकता रहे आपके चरणों में, कान सदा katha श्रवण करे, हमारा शरीर आपकी सेवा में रहे और दृष्टि सताम दर्शनेस्तु। लोग कहते हैं भगवान नहीं दिखते, दिखे तो दर्शन करें, संत तो दिखते हैं ना। लोग कहते हैं भगवान दिखते भी नहीं और भगवान खाते भी नहीं, देखाय पण खरा અને खाए पण खरा। तो ये संत क्या है? बोले ये दृष्टि इनका दर्शन करें। इसलिए तुलसीदास जी ने भी लिखा, नयन ही संत दरस नहीं देखा, लोचन मोर पंख करी लेखा। बार बार भगवान की स्तुति करके वे दोनों निजधाम गए। पैड़ गिरने की आवाज सुनकर के नंदादि सब ग्वाल जहां बैठे थे वहां से दौड़ कर आए। ये क्या हुआ? न भूकंप, ये न आंधी चली है, कैसे दोनों वृक्ष धराशायी हो गए। अच्छा हुआ हमारे लाला के ऊपर नहीं गिरे। कन्हैया बंधे हुए थे उखल के साथ, छुड़ा के नंद बाबा ने उठा लिया। रो रहे थे, चुप कराया, चूमा। अब इस भूमि में उपद्रव बहुत हो रहा है, इसलिए इस स्थान को छोड़कर हम दूसरे स्थान में जाकर के बसेंगे। उपनंद नाम के एक ग्वाल ने सुझाव दिया, यहां से थोड़े दूर vrindavan है, यमुना का जल भी मिलेगा, हमारी गायों के लिए हरी भरी घास भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है, चलो vrindavan में ही जाकर बस जाते हैं। तो बृहदवन छोड़ करके vrindavan में जाकर बसने का निर्णय किया। vrindavan में तीन मुख्य पर्वत है। एक बरसाने वाला, जहां राधा रानी का मंदिर है, आप गए हो बरसाना राधा रानी का दर्शन किया हो। दूसरा श्री गोवर्धन और तीसरा नंदगांव वाला पर्वत। बरसाने वाला पर्वत ब्रह्मा जी का रूप है, गोवर्धन पर्वत vishnu रूप है, नंदगांव वाला पर्वत shiv स्वरूप है। इस रूप में ब्रह्मा vishnu महेश vrindavan में निवास करते हैं। ये सभी shiv स्वरूप पर्वत की शरण में आकर के बसी गए। क्यों? क्योंकि शिवजी पशुपालक हैं, पशुपति हैं, और हम लोग पशुपालक हैं। ये सब ग्वाल हैं, पशुपालक हैं। कृषि गोरक्ष वाणिज्यम वैश्य कर्म स्वभावजम। हम पशुपालक हैं और इस वन में पशुपति भगवान shiv हमारी रक्षा करेंगे, क्योंकि यह vrindavan है, वृंदा दैत्यों की जाति की है, इसलिए इस vrindavan में दैत्य बहुत है। इन दैत्यों से पशुपति भगवान shiv हमारी रक्षा करेंगे, इसलिए shiv स्वरूप पर्वत की शरण में आकर के बसी गए। भागवत में लिखा है, अर्धचंद्राकार गांव बसा। क्यों अर्धचंद्राकार? क्योंकि अर्धचंद्र भगवान शंकर के जटा मुकुट पर है, शंकर जी के मस्तक पर है। इसलिए उस पर्वत पर जो shiv स्वरूप है, अर्धचंद्राकार गांव बसा, बीच में नंदालय बनाया और बाकी सब ग्वालों के गोष्ठ बन गए।
बीच में नंदालय है, इसलिए नंद जी के आंगन में खेलने वाले कन्हैया का सब लोग अपने अपने घरों में बैठे हुए ही दर्शन कर सकते हैं और सब लोग एक दूसरे को भी देख सकते हैं। इसलिए रचना ऐसी हुई अर्धचंद्राकार, एक दूसरे को देख सके, ताकि यदि कोई इमरजेंसी आवे तो तुरंत एक साथ तुरंत खड़े हो जाए। तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू ये रचना जरूरी थी। अब भगवान बछड़े चराने लगे vrindavan में। तब वत्सासुर बछड़े का रूप लेकर आया। भगवान ने वत्सासुर का उद्धार किया और फिर श्री यमुना के तट पर भगवान ने बकासुर का उद्धार किया। भगवान के वत्स, भगवान के प्यारे भक्तों, वैष्णव, उनकी टोली में कभी कभी दुष्ट लोग वैष्णव का सा भेष बनाकर आ जाते हैं, मंदिर में चले जाते हैं, katha में चले जाते हैं, जाते हैं चोरी इत्यादि करने के लिए, लेकिन वैष्णव का रूप बनाकर चले जाते हैं। भगवान ने उसका उद्धार किया, बकासुर का उद्धार किया। बकासुर दंभ रूप है, श्री यमुना भक्ति स्वरूपा है। भक्ति के तट पर भगवान ने दंभ का नाश किया। बगुले के रूप में था बकासुर, उसकी दो चांच के द्वारा भगवान ने उसको फाड़ के रख दिया। लोभ और असत्य ये दोनों दंभ रूप बकासुर की दो चांच है। लोभ पाप का बाप है, असत्य स्वयं में एक महापाप है। भगवान ने लोभ और असत्य के द्वारा ही उस दंभ रूप बकासुर का नाश किया और फिर भगवान ने अघासुर का नाश किया जो अजगर के रूप में था। अघ का अर्थ होता है पाप। भगवान ने पाप के कारणों को पहले समाप्त किया, फिर तो भगवान ने पाप के कारणों का पहले नाश किया, फिर पाप रूप अघासुर का नाश किया। 5 वर्ष की उम्र में ब्रह्मा जी आए भगवान की लीला का दर्शन करने। उस वक्त भगवान श्री कृष्ण सखाओं के साथ जंगल में जमुना जी के तट पर वृक्ष की छाया में भोजन करने बैठे थे। बछड़े चर रहे थे और सखाओं के साथ ठाकुर जी वन में भोजन। आज भी हमारे वैष्णव हवेली में कुनवारा मनोरथ करते हैं कि आज कुनवारो, ठाकुर जी का वन भोजन। भगवान सखाओं के साथ बांट करके सामग्री भोजन कर रहे हैं। अब ब्रह्मा जी आए जब दर्शन करने तो उन्होंने देखा भगवान को जूठन खाते जूठन खिलाते।
सोचा कि ये भगवान नहीं हो सकते, क्योंकि वेद विरुद्ध लीला है, किसी का झूठा न खाना चाहिए, किसी को अपना झूठा न खिलाना चाहिए। वेद विरुद्ध लीला को देखकर ब्रह्मा जी को शंका हो गई और ब्रह्मा जी उनके बछड़े जो चर रहे थे हरण करके ले गए। यहां भोजन करते करते बच्चों ने कहा, कन्हैया हमारे बछड़े कहां चले गए, बछड़े नहीं दिखते। तो कन्हैया बोले, चरते चरते दूर चले गए होंगे। भैया ऐसा करो, तुम सब लोग भोजन करो, मैं अभी बछड़ों को लेकर के आता हूं। और श्री krishna बछड़ों को ढूंढने गए। तो यहां पर ब्रह्मा जी आकर के जो बच्चे भोजन कर रहे थे उनका हरण करके ले गए। देखते हैं अब कन्हैया क्या करते हैं, भगवान है कि नहीं पता चल जाएगा। और कन्हैया जब बछड़े नहीं मिले और वापस लौटे तो यहां बच्चे भी नहीं मिले। सोचा लगता है कोई बहुत बड़ा चोर आया vrindavan में। सर्वज्ञ प्रभु को पता चल गया ब्रह्मा जी का काम है, परीक्षा करना चाहते हैं। अरे बूढ़े ब्रह्मा, शंका हो गई, वेद विरुद्ध लीला देखी। ब्रह्मा जी का एक नाम है विधि, वे विधि निषेध को बहुत मानते हैं। ऐसा ही करना चाहिए, इसी प्रकार से होना चाहिए और ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। वो बड़े सख्त है उस डिसिप्लिन में। वो थोड़ा सा भी उल्टा चले और या तो ठनकता है माथा या मती में शंका हो जाती है, ये भगवान नहीं हो सकते। संध्या हुई, श्याम सुंदर ने सोचा घर तो जाना पड़ेगा, सब पूछेंगे हमारे बछड़े कहाँ गए, हमारे बच्चे कहाँ गए। भगवान मुस्कुराए, चलो हम ही बन जाते हैं। भगवान ने संकल्प किया और भगवान ही बन गए बच्चे और बछड़े। अब सब ग्वाल बाल भी krishna ही हैं और सब बछड़े भी krishna ही हैं, krishna ही सब कुछ बने। रोज की तरह संध्या समय में घर लौटे, गोपियों ने स्वागत किया, aarti उतारी श्याम सुंदर की और अपने अपने बच्चों और अपने अपने बछड़ों को लेकर अपने अपने घर गई। सुबह जाते हैं शाम लौट आते हैं, सुबह जाते हैं शाम लौट आते हैं। एक साल तक ये सिलसिला चला। किसी गोपी को ये पता न चला कि ये छोरा मेरा नहीं, किसी गाय को ये पता नहीं चला कि ये बछड़ा मेरा नहीं। हकीकत में गोपियां पहले से भी ज्यादा अपने बच्चों से प्रेम करने लगी। क्यों? क्योंकि श्री krishna उसके बच्चे के रूप में थे।
गाय जब देखो तब न घास चरती है न पानी पीती है, अपने बछड़े को दूध पिलाती रहती है और जीभ से चाटती रहती है। गैया का इतना प्रेम क्यों? क्योंकि उसके बछड़े के रूप में श्री krishna ही है। और थोड़ा गहराई में जाकर के सोचो तो लीला का कारण क्या है समझ में आ जाएगा। जब गोपी गाय दोहती, जब यशोदा गाय का दोहन करती और श्री krishna वहां आते, मैया के पीछे खड़े होकर के, मैया मैया दूध पीना। यशोदा कहती, अच्छा लाला दूध पियोगे, चलो मुंह खोलो। और कन्हैया वहां खड़े खड़े मुंह खोलते और यशोदा सीधे ही गाय के आंचल से दूध की धारा छोड़ती कन्हैया के मुंह में। तो थोड़ा कन्हैया के मुंह में और फिर मुंह के ऊपर थोड़ा पीते थोड़ा नहाते। और गैया भी पीछे मुड़ करके यह दर्शन करती। और फिर कभी यशोदा जब लाला को दूध पिलाती, वो कन्हैया माँ के थन को मुंह में लेकर के दूध पीते, तो गैया देख करके सोचती कि हमारा दूध तो कन्हैया के मुंह में जाता है, लेकिन माँ यूं करके या तो धारा देती है या तो हमारा दूध पात्र में दोह करके फिर पात्र दूध का krishna को दे देती है। लेकिन जिस प्रकार यशोदा के थन से मुंह लगा करके कन्हैया दूध पीते हैं, उस प्रकार से कभी हमारे थन से ही सीधा मुंह लगा करके हमारा दूध नहीं पिए। गैया के मन में ये भाव था। भगवान सबके भाव को देखते हैं, समझते हैं और हर एक के भाव को पूर्ण करते हैं। और इसलिए भगवान एक वर्ष पर्यंत उन उन गायों के बछड़ों के रूप में रहे और सीधा ही अपना मुंह उन गायों के थन से लगाकर गायों का दूध पिए, गायों की इच्छा पूर्ण हुई। और यही बात गोपियों के मन में भी आती जब यशोदा कन्हैया को दूध पिलाती कि ये कन्हैया हमारा बेटा होता तो हम भी इसी तरह अपनी छाती से लगाती और अपना दूध पिलाती। इसलिए श्री krishna एक वर्ष पर्यंत उस गोपी के बेटे के रूप में उस गोपी के पास रहे और गोपी का दूध पिया। जो वात्सल्यमयी गोपियां हैं उनकी भावना को भगवान ने पूर्ण किया। और यहां ब्रह्मा जी आए vrindavan में तो क्या देखते हैं, जिन बछड़ों का वे हरण करके ले गए थे ब्रह्मलोक में, वे तो यहां चर रहे हैं। जिन ग्वाल बाल का हरण करके ले गए हैं ब्रह्मलोक में, वे तो यहां श्री krishna के साथ खेल रहे हैं। अब तो ब्रह्मा जी की बुद्धि चक्कर खा गई कि ये यहां है तो फिर मैंने वहां किसको कैद किया। फिर ब्रह्मलोक में गए तो वहां बछड़े थे।
और वे सब ग्वाल रो रहे थे, ए सफेद दाढ़ी वाले बाबा जी, हमको क्यों उठा करके ले आए हो, हमको छोड़ दो, हमारे कन्हैया हमारी राह देख रहे होंगे, हमको ढूंढ रहे होंगे, हमको छोड़ दो करके वो रो रहे थे। ब्रह्मा जी ने सोचा यहां ये रो रहे हैं तो फिर वहां खेल कौन रहे हैं। फिर से आए vrindavan में, तो वहां खेल रहे हैं सब बच्चे श्री krishna के साथ, और वही बछड़े चल रहे हैं। अब तो ब्रह्मा जी की बुद्धि चक्कर खा गई। ब्रह्मा जी बुद्धि के देव है, समझ में नहीं आई बात। बुद्धि के देव ब्रह्मा की बुद्धि चकराई, ये क्या देख रहा हूं मैं, बच्चे वहां पर भी है और यहां पर भी है, बछड़े वहां भी है और यहां भी है। अब ब्रह्मा जी जब परेशान हुए, भगवान ने ब्रह्मा जी को वास्तविकता का दर्शन कराया। जितने बछड़े और बच्चे थे सबके सिर पे मोरपंख देखा ब्रह्मा जी। पता चला ये सब भगवान का ही रूप है। इसका अर्थ समझते हो? सब भगवान का ही रूप है और भगवान ही खा रहे हैं और भगवान ही भगवान का खा रहे हैं, भगवान ही भगवान से खा रहे हैं। krishna भगवान खिला रहे हैं और गोप भगवान खा रहे हैं, और गोप भगवान का जूठा krishna भगवान खा रहे हैं। इसमें जूठन की कहां बात आई? अपने खा रहे हैं और अपना फिर टेलीफोन आ गया तो यो कवल नीचे रख दिया और फिर टेलीफोन पे बात करके और फिर से खाने लगे। तो अपना जब जूठा होता है वो अपने खाते हैं तो वो कोई जूठा खाया माना जाएगा? उसमें कोई दोष है क्या? सब भगवत रूप ही है। ब्रह्मा जी को समझ में आया ये भगवान के ही भिन्न भिन्न रूप है। ब्रह्मा जी ने बछड़े और ग्वाल लौटा दिए और श्री ब्रह्मा जी ने भगवान की स्तुति करी है। बार बार भगवान की स्तुति करी ब्रह्मा जी ने। बछड़े और ग्वाल सौंप कर ब्रह्मा जी गए। देखो, देवता दैत्यों को मार कर दैत्यों पर अनुग्रह किया है भगवान ने, उनका उद्धार किया। और जब जब देव भी असुर भावापन्न हुए तो भगवान ने देवताओं को परास्त करके उनके आसुर भाव को निवृत्त करके देवों पर अनुग्रह किया। और मानवों के बीच में तो श्री krishna मानव रूप लेकर के आए हैं और अपनी दिव्य लीलाओं के द्वारा अनुग्रह कर ही रहे हैं। इस प्रकार सब पर मोरी बराबरी दाया। ठाकुर जी की लीला में आप देखो, ध्यान से पढ़ो और katha सुनो, तो मानव हो, दानव हो, देव हो, सबका प्रवेश है।
तो दानवों को मारकर भगवान ने दानवों पर अनुग्रह किया, देवों को परास्त करके भगवान ने देवों पर अनुग्रह किया, और मानवों में अनुराग जगाकर और अपनी लीलाओं के द्वारा मानवों को कुछ शिक्षा दे करके मानवों पर अनुग्रह किया। ठाकुर जी की लीला लोक शिक्षा के लिए है, कुछ न कुछ प्रबोधन है इसमें। ये लीलाएं कुछ न कुछ सिखाती है। और श्रेष्ठ गुरु कौन है? जो अपने आचरण के द्वारा सिखाए, वो आचार्य है। और इस तरह से श्री कृष्ण ने अपने आचरण के द्वारा सिखाया है। ये सबसे श्रेष्ठ आचार्य हैं, इसलिए इनको जगत गुरु कहते हैं। कृष्णम वंदे जगत गुरुम। अब भगवान पौगंड वय में आए, 6 वर्ष के हो गए, 6 से 10 पौगंड अवस्था। अब गाय चराने लगे। देखो गाय, गो, इंद्रियां, उसका पालन, gopal. बच्चा 6 साल का हो जाए तो फिर उसको इंद्रियों को कंट्रोल कैसे करना ये सिखाओ, गायों को कैसे चराते हैं सिखाओ। गो इंद्रियां। अब गाय चराने लगे, तब दाऊजी महाराज के द्वारा तालवन में धेनुकासुर का नाश हुआ। अब संक्षेप में थोड़ा सुना दें। तालवन में धेनुकासुर का नाश किया दाऊजी महाराज ने। दाऊजी संकर्षण आत्मविद्या का रूप है और धेनुकासुर देहाध्यास। आत्मविद्या के द्वारा देहाध्यास मिटेगा। उसके बाद भगवान ने श्री यमुना के ह्रद में कालिय का निग्रह किया, कालिय नाग का निग्रह किया। ये इंद्रियाध्यास है। देखो इंद्रियों का नाश नहीं, निग्रह जरूरी है। आंख को फोड़ दोगे तो हरि दर्शन कैसे करोगे? उसको फोड़ के उसको मिटा नहीं देना है, बल्कि उसका संयम करना है। इन आंखों से क्या देखें क्या न देखें, ये विवेक। आंख ही फोड़ दोगे तो हरि दर्शन कैसे होगा? कान के पर्दे तोड़ दोगे तो हरि katha श्रवण कैसे होगा? तो इस प्रकार जिह्वा को काट के फेंक दोगे तो कैसे sankirtan करोगे? तो इंद्रियों का नाश नहीं, इंद्रियों का निग्रह। इसलिए भगवान ने कालिय नाग का निग्रह किया। कहते हैं श्री कृष्ण जब काली की फणा पर नाचे तो विष निकल गया। इंद्रियों में विष होता है वासना का, विषयों के प्रति जो आसक्ति है, वासना है, यही विष है। हाँ, विषयान विषवत त्यजेत, <laughs> विषयों को विषवत त्यागना चाहिए। जब श्री कृष्ण प्रत्येक इंद्रिय में नाचेंगे तो फिर ये वासना रहेगी नहीं, वासना का विष निकल गया। और एक बात और, जब श्री कृष्ण नाच रहे हैं, काली सहस्त्र फणा वाला है और उसकी फणा पर भगवान नर्तन कर रहे हैं, तो भगवान के पद प्रहार से काली के मुंह से रक्त निकलने लगा।
पानी लाल लाल हो गया। जिसमें से रक्त निकल जाए उसको कहते हैं विरक्त, विगत रक्त, विरक्त। इंद्रियां जो विषयासक्त थी वो अब विरक्त हो गई, विषयों से विरति। जब भगवान नाचने लग जाए तो विषयों से विरति होती है। और रामायण के अनुसार जीव तब ही जागा है, ऐसा समझना चाहिए। जानिय तब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विलास विरागा। जब विषय विलास से वैराग्य हो जाए तब समझो कि जीव अब जाग गया मोह की रात्रि से। तो इस प्रकार भगवान ने काली का निग्रह किया और फिर बाहर आए और वहां रात में जमुना जी के तट पर सब सो गए थे। रात में आग लग गई तो सब लोगों को भगवान ने उस अग्नि का, दावाग्नि का पान करके बचाया। दावाग्नि पान भी दो बार किया, एक यहाँ यमुना के तट पर और आगे चल के मुंजारण्य में। और दोनों दावाग्नि अलग अलग प्रकार के हैं। यहाँ यमुना के तट पर जो अग्नि आई है ये देवरूप अग्नि है, और मुंजारण्य में जो आग लगी है वो असुर रूप अग्नि है। श्रीमद् भागवत के आचार्यों के द्वारा सब रहस्य स्पष्ट होता है कथाओं का। ये अग्नि जो यमुना के तट पर है वो मारने नहीं बचाने आई है। कैसे? बोले काली के विष से युक्त विषैला पानी यमुना के इस ह्रद में था, तो उसके चलते किनारे पर जो पेड़ खड़े हैं, जो घास खड़ी है, ये सब विषाक्त है। यहां भूखे भूखे सब व्रजवासी सो गए हैं। सोचा अग्निदेव ने कि जब सुबह में ये उठेंगे तो भूखी भूखी गायें घास चरेंगी और भूखे भूखे सब ग्वाल और गोपियां पेड़ के फल तोड़कर खाएंगे। ये सब विषाक्त है, ये लोग खाए और मरे उसके पहले मैं इसको डिस्ट्रॉय करूं। ये आरोग्य विभाग के अधिकारी थे अग्निदेव, और फूड पॉइजन हो गया था, तो ऐसे फूड को उन्होंने डिस्ट्रॉय किया। ये भाव है इसमें। तो ये बचाने आए हैं अग्निदेव। भगवान ने दावाग्नि पान कर लिया तो सब ग्वाल सखा कहने लगे, भैया कन्हैया तू तो कमाल करता है यार। अरे वो कालिया नाग के साथ तूने युद्ध किया, जिस कालिया नाग के विष से ये विषाक्त विषैला पानी जो पिए वो तो मरता ही था, लेकिन वो उबलता रहता था पानी और उसमें से विषैली भाप ऊपर उठती थी, और कोई पंछी भी यदि उड़ता हुआ जाए ऊपर से तो विषैली भाप के कारण पंछी बेहोश होकर गिर पड़ता, अंदर मर जाता। ऐसा भयंकर विषधारी सर्प वो कालिया नाग, तूने उसके साथ युद्ध किया और तुझे कुछ नहीं हुआ? कन्हैया बोले कुछ नहीं हुआ, देखो बिल्कुल स्वस्थ है हम। बोले कैसे नहीं हुआ कन्हैया?
गायों ने तो पिया था वह विषैला पानी, मर गई थी। ग्वाल सखाओं ने पिया था, मर गए थे। श्री कृष्ण ने कृपामयी दृष्टि से उनको पुनर्जीवित किया था। यह katha में है। तो तुम तो अंदर गए, तुम तो कालिया के साथ युद्ध किए और फिर भी तुमको कुछ नहीं हुआ। और कालिया के किस किस मुंह को तुम पकड़ते, सहस्त्र फणा वाला, और फिर भी तुमको कुछ नहीं हुआ। बार बार वो फुटकार रहा था, तुम्हारे ऊपर मंडरा रहा था। कन्हैया बोले कुछ नहीं हुआ। कैसे कुछ नहीं हुआ? बोले विष का मारण विष होता है, लोहे को लोहे से काटते हैं ना, तो विष का मारण भी विष होता है। उसके पास विष था तो मेरे मुंह में भी विष था। बोले कन्हैया ये क्या कह रहे हो, कालिया नाग के मुंह में विष था ठीक है, तुम्हारे मुंह में विष कहां से आया? बोले क्यों, पूतना मौसी का नहीं पिया था क्या? तो हमारे मुंह में भी विष, तो विष से विष को हमने जीत लिया, विष का मारण विष। बोले हाँ ये बात ठीक है। तो पूतना मौसी से जो विष पिया था आज काम आया। अच्छा, दूसरे ने कहा कि कन्हैया तूने आग पी लिया तो तेरा मुंह जल नहीं गया भैया? कन्हैया बोले देख लो मेरे मुंह को, कुछ नहीं हुआ। बोले कैसे कुछ नहीं हुआ? तो पूछने वाला वेदांती रहा होगा। कन्हैया ने कहा कि वेदांती जी एक बात तो आप मानोगे ना कि कार्य का लय कारण में होता है? बोले हाँ वो तो है, वेदांत के अनुसार कार्य का लय कारण में होता है। तो श्री कृष्ण ने कहा मेरा मुख जो है वो कारण है और अग्नि जो है वो कार्य है, क्योंकि मुखाद अग्नि रजायत श्रुति है, वेद कहते हैं भगवान के मुख से ही अग्नि हुई है, तो भगवान का मुख हो गया कारण, अग्नि हो गई कार्य। तो अग्नि पी लेना इसका मतलब है कार्य का कारण में लय। तो भागवत में वेदांत ही है। इसके बाद ग्रीष्म ऋतु आई और ग्रीष्म ऋतु में दाऊजी महाराज के द्वारा प्रलंबासुर का नाश हुआ। ये प्रलंबासुर अंतःकरणाध्यास है। देहाध्यास के मिटने के बाद भी अंतःकरणाध्यास शेष रहता है, वो भी आत्मविद्या से ही नष्ट होता है। फिर मुंजारण्य में दावाग्नि पान करके भगवान ने ग्वालों और गायों की रक्षा की। फिर वर्षा ऋतु आई, वर्षा के बाद शरद ऋतु आई। शरद में भगवान ने श्री vrindavan में गाय चराते हुए बजाई बांसुरिया। गायें चर रही थी, सखा सब खेल रहे थे। एक वृक्ष के नीचे किशोर कन्हैया श्याम सुंदर पीताम्बरधारी मोर मुकुट पग की आंटी लगाई ललित त्रिभंगी प्रभु ने, बांसुरी, बांस की वो निर्जीव पोंगरी है, छिद्र है उसमें, पोली है, लेकिन जब श्री कृष्ण ने अपनाया और अधरों से लगाया और अपनी अंगुलियों से उसको गुदगुदाया, मधुर गीत गाने लगी। वेणु का वह रव, वेणु का वह नाद गोपियों के कान तक गया गांव में। वे सब हैं अपने अपने घरों में, लेकिन वेणुनाद सुना तो मन से पहुंची श्री कृष्ण के पास, दर्शन करने लगी मन से। बांसुरी वेणुनाद सुन करके गोपियों ने मन से श्री कृष्ण का दर्शन करते हुए गीत गाया, उसको कहते हैं वेणु गीत। देखो सखी, जिनके माथे पर मोर पींछ का मुकुट है, लीला शरीर धारण किया है, कान में कणेर का फूल, सुवर्ण का सा पीला पीतांबर श्याम शरीर पर, गले में वैजयंती माला, कंठ में धारण करते हैं तो चरण तक पहुंचती है लंबी। vrindavan में जाओ तो बिहारी जी की माला लंबी मिलती है। वेणु अधरार्पित है, कोमल करांगुलियों से वेणु के छिद्रों को आच्छादित करते वेणु बजाते नंदनंदन और आसपास खड़े ग्वाल सखा श्री कृष्ण की कीर्ति का गायन कर रहे हैं। सखी vrindavan में वेणु बजाते हुए श्री कृष्ण का जिन्होंने अपने नयनों से दर्शन किया है उन्हीं को नयन का फल मिला है। आंखों का साफल्य उसी में है कि इन आंखों से भगवान श्री कृष्ण का हम दर्शन करें, नहीं तो आंख किस काम की। वन्य संपत्ति से विभूषित है श्री कृष्ण। माथे पे तो बोले मोर का मुकुट, मोर पंख का मुकुट, गले में वैजयंती माला, यहां कनेर का फूल, कभी गुंजा माला, गोवर्धन की धातु से चित्रित चेहरा। तो सोना चांदी हीरे मोती इसी से ठाकुर जी श्रृंगार करते हैं, ऐसा नहीं समझना चाहिए। वन्य संपत्ति से विभूषित है यहां। एक गोपी कहने लगी, सखी वेणु ने क्या पुण्य किया है जो श्री कृष्ण को इतनी प्यारी, क्या पुण्य किया होगा इस वेणु ने। श्री कृष्ण जहां जाते हैं इसको अपने साथ लेकर जाते हैं, इसको अपने से अलग करते ही नहीं। गोपियां कह रही हैं हमसे तो ये वेणु ज्यादा भाग्यशाली है, हमें लगातार इनके साथ रहने का अवसर नहीं मिलता।
वेणु बड़ी भाग्यवान है, सतत इनके साथ रहती है और श्री कृष्ण ही जहां जाए उठा के ले चलते हैं, अपने से अलग नहीं करते। और जब बहुत प्रसन्न हो जाते हैं तो उस वेणु को अधर से लगाते हैं और अधर सुधा का पान कराते हैं। क्या पुण्य किया होगा। एक गोपी बोली, सखी वेणु ने बहुत तप किया है, जंगल में बांस के रूप में कई साल तक खड़ी रही, बरसात, ठंडी, गर्मी सब सहा। एक दिन वेणु बनाने वाला जंगल में गया, उस बांस को काट करके ले आया, टुकड़े टुकड़े किए। वेणु ने सहा, उसने सहा, जो सहना पड़ेगा सहूंगी, लेकिन एक बार श्री कृष्ण के अधरों से लगूंगी, श्री कृष्ण मुझे अपनाए। फिर गरम गरम लोहे का सरिया और उससे उस बांस में छिद्र किए गए, डाम दिया, वो भी उसने सहा। श्री कृष्ण तक पहुंचने के लिए उसने इसने सब तपस्या किया, इसलिए कृष्ण ने अपनाया है। एक गोपी बोली, सखी ऐसी कठिन तपस्या तो बड़े बड़े ऋषि मुनि भी करते हैं, लेकिन उन्हें यह सौभाग्य नहीं मिलता। वेणु श्री कृष्ण को इतनी प्यारी है, उसका कारण हमको तो कुछ और ही लगता है। क्या बोले, वो पोली है, पेट में कोई कचरा नहीं, पाप नहीं। ऐसा जो निष्कपट होता है वो भगवान को प्यारा होता है। एक बोली, सखी वेणु इतनी प्यारी है, हमको कुछ और कारण समझ में आता है। वेणु में भी छिद्र तो है, जैसे हम लोगों में दोष है, कमियां हैं, बहुत सी खामियां हैं, वेणु में भी छिद्र है, फिर भी श्री कृष्ण ने उसको अपनाया। तो ऐसा नहीं समझना चाहिए कि हमारे में इतने दोष है, इतनी कमियां हैं तो भगवान अपने को नहीं अपनाएंगे। वेणु में भी दोष है, छिद्र है, फिर भी श्री कृष्ण ने वेणु को अपनाया। उसका कारण इतना ही है कि वेणु ने अपने दोषों को छुपाया नहीं, श्री कृष्ण के सामने खोल के रख दिया।
हम अपने दोषों समेत श्री कृष्ण को स्वीकार हैं, लेकिन छिपाएं नहीं, कहें मुझ में ये कमी है, ये खामी है, ये दोष है और दोषों को छिपाना ये कपट है। संगीतकार के घर में रात में सारे संगीत के वाद्य पड़े हुए थे, सब सो गए थे। एक तरफ सितार सो गई थी, दूसरी ओर मैंडोलियन आराम कर रहा था, तीसरी ओर सारंगी भी गहरी नींद सोई थी, और मिस्टर तानपुरा किसी मोटे आदमी की तरह खर्राटा ले रहा था। मंजीरा भी, तबले भी सो रहे थे और मंजीरे भी तबले के एकदम सटके, जैसे माँ बाप से सटके बच्चे सोते हैं, सो रहे थे। दो नहीं सो रहे थे, नींद नहीं आ रही थी, एक ढोल और दूसरी बांसुरी। बांसुरी को प्रसन्नता के कारण नींद नहीं आ रही थी और ढोल को मारे दुख के नींद नहीं आ रही थी। बहुत चिंता में दुख में होता है आदमी तब भी सो नहीं सकता, बहुत प्रसन्नता में होता है तो भी नहीं सो सकता। तो बांसुरी बड़ी प्रसन्न, कभी लुढ़कती हुई यूं जाए, कभी लुढ़कती हुई यूं आए, कभी यूं जाए, कभी यूं आए। और फिर उस बांसुरी के अंतिम छोर पे वहां थोड़ी घुघरी भी बंधी हुई थी, तो जैसे पांव में पैंजनिया पहन करके कोई छोरी, <laughs> कोई कुमारी कन्या एकदम प्रसन्न होकर के चन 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 ऐसे कभी रेंगती हुई वहां जाए, कभी इधर आए, कभी उधर जाए। और ये ऐसे वैसे जा रही थी तो ढोल जहां पड़ा था वहीं पड़ा था, सो नहीं रहा था। और वो ये इस तरफ जाए तो वो चिढ़ रहा था कि एक तो मैं परेशान हूं और इसमें ये छोरी चंचल चपल, कभी इधर जाती कभी इधर जाती, छन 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 करती रहती। और ढोल में गुस्सा और बांसुरी बड़ी खुश। वो फिर से आई ढोल के पास, बोली, दादा आपण झोपलं नाही? झोप नाही येते का? काय झाला? आवाज में कह रही है, दादा काय झाला, झोप नाही येत? ढोल म्हणाला, पोरगी इकडे ये, बस. फिरतेस रात्रीला, गप्प बस, बस माझ्यासमोर बस, गप्प बस, बोलू नकोस. ढोल दादा कशाला रागवला, काय झाला? दादा रागवू नका हो, I had a good day today. ढोल ने कहा, अरे बांसुरी, मैं कभी कभी सोचता हूं कि मैंने क्या पाप किया होगा कि इस जीवन में मैं ढोल बना। पूर्व जन्म में क्या पाप किया था? और छोरी, तूने क्या पुण्य किया होगा, तुझे जब ये बजाता है तो ऐसा लगता है जैसे हाथ का ढोलिया बनाकर तुझे सुलाया है, होंठ का ओशी का तकिया दिया है, होंठ का तकिया, और फिर बजाता है बांसुरी तो ऐसा लगता है जैसे तेरे पांव दबा रहा हो और सुला रहा हो। तूने क्या पुण्य किया होगा जो तू इतना सुख भोग रही है, और मैंने क्या पाप किया होगा गए जन्म में, मुझे इतनी मार खानी पड़ती है। बांसुरी बोली, दादा बुरा न मानो तो एक बात कहूं, गए जन्म का कुछ नहीं, इसी जन्म का। देखो मेरे में भी छिद्र है, लेकिन मैं अपने छिद्रों को छुपाई नहीं हूं, मैंने दुनिया के सामने खोल के रख दिया, मेरे में इतने छिद्र है।
इसलिए मेरे छिद्रों समेत बजाने वाला मुझे स्वीकारता है और उन्हीं छिद्रों से सुंदर सुरावली पैदा करता है। और दादा बुरा मत मानना, मेरे तो छोटे छोटे छिद्र है, तुम्हारे तो दोनों तरफ दो बड़ी बड़ी पोल है, लेकिन तुम चमड़े से ढंक के बैठे हो, ढांक करके बैठे हो, इसलिए तुम्हें मार खानी पड़ती है। અને વાતે સાચી છે, મોટા લોકોની પોલે મોટી હોય તો ઢાંકીને બેઠા હોય એટલે ખબર ન પડે, જદી એની પોલ ઉઘાડી પડે ત્યારે ખ્યાલ આવે। गोप्यः किमाचरदयं कुशलं स्म वेणुः, क्या पुण्य किया होगा इस वेणु ने। बोले उसने अपने छिद्रों को छुपाया नहीं, ठाकुर जी के समक्ष अपने छिद्रों समेत, अपनी कमियों, अपने दोषों समेत समर्पित हुई, और इसलिए भगवान ने उन्हीं छिद्रों से सुंदर संगीत पैदा किया। एक गोपी बोली, सखियों ये vrindavan के मोर को देखो, श्री कृष्ण वेणु बजा रहे हैं और ये मोर अपने पंख फैलाए नाच रहे हैं। एक तो मोर इतना सुंदर पक्षी और पंख फैलाए नाच रहा हो, और श्री कृष्ण की वेणु की धुन के साथ सुंदर vrindavan, सुंदर मोर, सुंदर चितचोर कन्हैया, सुंदर मोर का नृत्य, सुंदर श्री कृष्ण की बांसुरी। हा हा हा, क्या प्यारा वातावरण है, सब कुछ सुंदर है। एक बोली, सखी तुझे पता है क्या श्री कृष्ण इस मोर के पंख को क्यों धारण करते माथे पे? बोले एक बार ऐसा हुआ, कृष्ण बांसुरी बजा रहे थे, मोर नाच रहा था, नाचते नाचते मोर आगे आगे चला और बांसुरी बजाते श्री कृष्ण पीछे पीछे चले। ये बांसुरी बजाए और उसकी तान पर मोर नाचे। एक जगह मोर ले गया, मानो मोर बुला नहीं आया था कि चलो मेरे साथ, कहीं किसी से मिलाता हूं। एक जगह ले गया, वो था प्रेम सरोवर। यहां श्री राधा रानी सखियों के साथ आई हैं, जल भर करके माथे मटकी जा रही है।
मोर वहां ले आया श्री कृष्ण को और इंट्रोड्यूस कराया, मिलिए यह है वृषभानुजा श्री राधिका। कन्हैया बांसुरी बजाते हुए वहां पहुंचे थे और राधा रानी को पहली बार देखा। जब देखी वृषभानुजा तो ही बिच उठी हुक, बंसी रह गई हाथ में फिर न लागी फूंक। बंसी यूं ही धरी रह गई हाथ में और फूंक मारना ही भूल गए कन्हैया। बजाते बजाते अचानक से फूंक बंद हो गई बांसुरी। ये श्री कृष्ण की दशा। और वहां राधा जी की क्या दशा हुई? सखियों से जिनके विषय में बहुत सुन रखा था वो नंद नंदन कन्हैया अचानक सामने आकर खड़े हो गए। सपने में भी सोचा नहीं था कि इस तरह से मिलना हो जाएगा। और उसमें भी राधा जी ने देखा कि कन्हैया अनिमेष नयनों से राधा को निहार रहे हैं, तो राधा जी शर्माई, और शर्माई तो उसने घूंघटा थोड़ा खींचा, तो माथे पे तो मटकी थी। फिर क्या हुआ? राधा जी की यह दशा देखकर श्री कृष्ण ठहाका मार के हंस पड़े और राधा जी शर्मा के भाग गई। कन्हैया ने देखा मोर की ओर, तो मयूर तिरछे नयनों से श्री कृष्ण को देख रहा था, मानो पूछ रहा हो कैसी रही मुलाकात। कन्हैया बोले अब तक तो कर रहे थे मुकालात <laughs> असुरों के साथ, ये बहुत अच्छी रही मुलाकात, अच्छी मुलाकात कराई भैया, आज से हम तेरे कृतज्ञ, तेरे पंख को हम अपने माथे पर धारण करेंगे। और मोर ने भी खुश होकर अपने पंख यूं फैला के रख दिए कन्हैया के, जैसे कोई बुके दे रहा हो फूल का। <laughs> और श्री कृष्ण ने जब एक पंख उसने गिरा दिया तो उस पंख को अपने सिर पर, इसलिए बरहा पीड़म नटवर वपुः। एक गोपी बोली, सखियों धन्यास्म मूढ़ मतयोपि हरिण्य एता, ये बन की मृगियां भाग्यशाली हैं। श्री कृष्ण वेणु बजा रहे हैं और ये मृगी अपने कृष्णसार नाम के मृगपति के साथ खड़ी श्री कृष्ण का दर्शन कर रही है।
अनिमेष नयनों से देखो, मृगी के नयन, इसलिए जिसके सुंदर नयन होता है उसको मृग नहीं कहते हैं ना। और अनिमेष नयनों से श्री कृष्ण को देख रही है। और वैसे भी मृग संगीत को सुनकर मुग्ध होते हैं, और श्री कृष्ण की वेणु को सुनकर के ये मृगियां मुग्ध हैं, लुब्ध हैं। अनिमेष नयनों से श्री कृष्ण को देख रही है, मानो श्री कृष्ण की वो अपने नयनों से पूजा कर रही हो। सखी, देव वनिताएं आई है आकाश में, श्री कृष्ण वेणुनाद सुनती है, कल्प वृक्ष के कुसुम से वृष्टि करती है, देहभान भूल जाती है। अरे सखी, इन गायों को देखो, ये गाय जब श्री कृष्ण वेणु बजाते हैं तो घास चरना भूल जाती है, सिर ऊंचा करके और कान उठा करके श्री कृष्ण की ओर देखते हुए कान यूं करके श्री कृष्ण की वेणु के नादामृत को मानो कान के दोने में भर भर करके पी रही है। घास चर रही थी, लेकिन अब उसके मुंह हिलना बंद हो गया है, तो मुंह में आधे चबाए घास के तिनके वैसे ही लटक रहे हैं। और वेणु सुनकर गायों को मानो समाधि लग गई, आंख बंद है, कान यूं, आंख बंद, घास के तिनके वैसे ही लटकते मुंह में, मुंह का हिलना बंद। और जो वेणुनाद गायों के कान के द्वारा गायों के अंदर प्रवेश कर रहा है, फिर वो निकल कहां से रहा है? बोले गायों के थन से दूध बनकर के बह रहा है। गायों को दोहना नहीं पड़ रहा है, गायों के थन से दूध की धारा अपने आप बह रही है। आज भी गाय दोहते समय यदि संगीत बजाया जाए तो गाय ज्यादा दूध देती है। इस तरह से ज्यादा दूध लो, गाय खुश होकर के देगी। आजकल गांव में कुछ वो 2-3 रुपये के इंजेक्शन आते हैं, शावाहा, ये बछड़े गाय के थन से मुंह लगाकर दूध पी रहे थे, लेकिन जैसे ही श्री कृष्ण की वेणु बजने लगी तो वो भी श्री कृष्ण की ओर देखकर कान उठाकर सुनने लगे और उसके मुंह पे दूध के फेण लगे हुए हैं। हजारों हजारों गायों के थन से प्रकट होकर बहने वाले दूध की एक नदी बन जाती है और वो दूध की धवल धारा यमुना में मिल जाती है। तो यमुना जी के श्याम नीर पर दूध का एक सफेद पट्टा ऐसा फैल जाता है जैसे यमुना जी ने सफेद रेशमी साड़ी पहनी।
किनारे पर खड़े वृक्ष चलती हवा में झूमते हैं तो उसके पेड़ पत्ते, फूल पत्ते जमुना के पानी में गिरते हैं। ऐसा लग रहा है जैसे यमुना श्रृंगार करके जा रही है, अभिसारिका, और श्री यमुना में कमल खिले हैं। तो इस कमल का उपहार वह श्याम सुंदर को देने के लिए जा रही है। जहां श्री कृष्ण किनारे खड़े बांसुरी बजा रहे हैं, श्री यमुना अपने तरंग रूपी हाथों के द्वारा अपने भीतर खिले हुए कमल रूपी उपहार को किनारे धकेलती है, श्याम सुंदर के चरणों में समर्पित करती है, वंदन करती है। नंद नंदन तुम्हें वंदन, भक्तवर चंदन तुम्हें बार बार वंदन। और श्री यमुना जी के अंदर जो ये तरंगें उठ रही है, वो जो वमल है, तो ऐसा लग रहा है जैसे यमुना जी की भुजाएं हैं, वो भुजाएं उठाकर अपने श्याम सुंदर अपने पति को वो आलिंगन देना चाहती है। श्री यमुना कृष्ण तुर्य प्रिया है। सखी, vrindavan के वृक्षों पर अपने घरौंदे में बैठे इन पंछियों को देखो, अपने बच्चों की चांच में चांच डालकर उन्हें चारा चुगा रहे थे। तब श्री कृष्ण की वेणु बज उठी और सब कुछ भूल करके श्री कृष्ण की ओर देखते हुए कभी मस्तक को इस तरफ झुकाते, कभी इस तरफ झुकाते, कभी ऊंचा करके आगे देखते। सखी, ये बोलना जैसे भूल गए श्री कृष्ण की वेणु को सुन करके। लगता है ये पंछी नहीं है, ये बड़े बड़े ऋषि मुनि हैं। बहुत वर्ष पर्यंत इन्होंने जंगल में बैठकर नाक पकड़ करके जप तप किया, लेकिन भगवान की झांकी नहीं हुई। वे ऋषि मुनि आज vrindavan के ऋषि बनकर, पंछी बनकर के आए हैं श्री कृष्ण की झांकी करने। vrindavan के पक्षी साधारण नहीं है। vrindavan के वृक्षों को भी ऋषियों का रूप मानते हैं। हमें वहां परिक्रमा मार्ग में थोड़ी सेवा जो चल रही है गिरिराज में, तो वहां प्याऊ बनाई जगह जगह और विश्रांति के स्थान बनाए और कुछ सूचनाएं, कुछ श्लोक, राधे राधे इत्यादि, भगवान का नाम वगैरह सब वहां लगाना था।
तो कुछ लोग हमारे जो वहां थे, हम तो वहां थे नहीं, तो हमारे लोग जो थे वो वहां वो सूत्र का जो बोर्ड था वो वहां के पेड़ों के ऊपर किल ठोक करके लगाने लगे। तो किसी का मुझे फोन आया कि भाई जी आपके जो लोग हैं वहां ट्रस्ट के वो इस तरह से कर रहे हैं। मैंने कहा क्या हुआ? बोले वो कील ठोक के लगा रहे हैं पेड़ों में। बोले यहाँ vrindavan में वृक्ष वृक्ष नहीं है, ऋषि मुनि है। मैंने कहा भैया ये तो बड़ा अपराध है। तुरंत हमने फोन करके कहा भैया व्रजवासियों के प्रेम की रक्षा ही करो ये बात नहीं, उनकी भावनाओं की रक्षा करो यही बात नहीं, थोड़ा व्रजवासियों का झूठा खा लो ताकि इस भाव को हम भी अपने हृदय में संजोए रखें। यहां के पेड़ ऋषि मुनि है, यहां के पंछी ऋषि मुनि है। गोपियां कहती है प्रायो बताम विहगा मुनयो वनेस्मिन्। सखी देखो vrindavan पर मंडराए इन बादलों को, श्री krishna को धूप ना लगे इसलिए छाया करते हुए साथ साथ चलते, जैसे कोई छत्र लेकर सेवक पीछे पीछे जा रहा हो। जब बहुत गर्मी होने लगती है तो बादल हल्के हल्के बरसते हैं, हल्की बूंदाबांदी शुरू हो जाती और गरजते हैं, जैसे ब्राह्मण सब वेद घोष करते हुए अभिषेक कर रहे हो। सखी ये बादल नहीं, ये वैष्णव है। गोपी बोली सखी हमसे तो ज्यादा बन की ये भिल्लनियां भाग्यशाली है। जब श्री krishna वेणु बजाते हुए vrindavan में कुंज निकुंज में विहरते हैं तो ये वन की भिल्लनियां, ये भिल्ल कन्या झाड़ी के पीछे छुप करके वो श्री krishna का दर्शन करती है। मन तो करता है जाकर नंद ब्रजराज को मिले, उनको आलिंगन दे, लेकिन फिर सोचती है कहां वो नंद ब्रजराज कुमार और कहां हम साधारण भिल्ल कन्या, उनका और हमारा मिलन कैसे हो सकता है। और श्री krishna वेणु बजाते बजाते जब निकल जाते हैं आगे, गायों को चराते चराते, गायों के पीछे पीछे वेणु बजाते, सखाओं से घिरे नंदनंदन जब आगे बढ़ जाते हैं तो जहां छुपी हैं वो सब भिल्ल कन्या झाड़ी के पीछे दौड़ कर आती हैं और श्री krishna के चरण का लाल लाल कुमकुम हरी हरी घास पर लग गया है। तो हरियाली धरती पर श्री krishna लाल लाल पदचिन्ह छोड़ते हुए गए हैं। तो वे भिल्ल कन्या वहां जाकर के हरी हरी घास पर लगी हुई श्री krishna चरण की लाल लाल कुमकुम उसको वहां से छुड़ा के अपने ललाट पे और अपने हृदय पे उसका लेपन करती है, तब जाकर उनका कामज्वर शांत होता।
एक गोपी बोली, सखी ये गिरिराज को देखो, गोवर्धन को, श्री कृष्ण वेणु बजा रहे हैं और उनकी गाय चरती हुई गोवर्धन पर चढ़ जाती। और कोई सखा कहता है, कन्हैया भैया तेरी गैया गोवर्धन पर चली गई। तो कन्हैया और दाऊ दादा दोनों अपनी गैयान को घेरने, एक वंशीधर और दूसरे हलधर, श्री गोवर्धन पर चढ़ते हैं दौड़ते हुए, अपनी गैयान को पुकारते हैं, ओ गंगी और गौरी। गिरिराज की गिरिकंदरा से प्रतिघोष उठता है। भगवान के चरण के स्पर्श से प्रमुदित गोवर्धन प्रसन्नता के चलते उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सखी, गोवर्धन पर ये जो पेड़ वनस्पति सब है वो गोवर्धन के रोंगटे खड़े हो गए। यही गोवर्धन के रोम है। गोवर्धन की आंखों से प्रेमाश्रु की धारा बहने लगती है। सखी, गिरिराज से ये जो झरने बह रहे हैं वो गिरिराज के प्रेमाश्रु धारा है। और फिर श्री कृष्ण को गोवर्धन अपनी गुफा में बिठाता है, जैसे कोई ड्राइंग रूम में ले जाए अतिथि को, अपनी गुफा में, और वनस्पति पत्ते बिछाकर उसका आसन बनाकर कृष्ण बलभद्र को बिठाता है। सखा आसपास बैठ जाते हैं। और फिर श्री गिरिराज अपने जो कंदमूल फल जो भी पेड़ों के ऊपर लगता है वो सब भगवान की सेवा में समर्पित करता है। सखी, ये गोवर्धन पर्वत नहीं है, हरिदास वर्य है। भगवान के सेवकों में सबसे श्रेष्ठ ऐसा है श्री गोवर्धन। तो श्री गोवर्धन, श्री यमुना, ये गायें, ये गिरिकंदरा, ये प्रकृति, ये इसकी रमणीयता और उसमें विहार करते श्याम सुंदर, ये सब बड़ा अद्भुत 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 है। तो पैर लगाएं vrindavan, ठाकुर जी उसमें रहते हैं, वहां लीला करते हैं। वेणु गीत गाती हुई गोपियां भगवान में तन्मय हो गई। फिर हेमंत ऋतु में नंदव्रज कुमारिकाओं ने देवी कात्यायनी का व्रत किया और तब भगवान वे सब जब नहाने गई यमुना में, किनारे अपने वस्त्र छोड़ करके, तो उनके वस्त्र को हर लेते हैं। ये चीर हरण की katha है। लेकिन याद रहे भाई बंधु, ये चीर हरण जैसे दुशासन ने द्रौपदी के पहने हुए चीर खींचे थे, ऐसा चीरहरण नहीं है ये। वे किनारे पर अपने वस्त्र छोड़ करके गई है नहाने और भगवान ने उन वस्त्रों को ले लिया है।
कदम के ऊपर चढ़ गए, कदम का श्रृंगार किया। अब आप इसका तात्पर्य समझें। भक्ति यमुना है और यमुना में यदि स्नान करने जाओ, भक्ति में गोता लगाने जाओ, तो वासना के वस्त्रों को किनारे करो। जो लोग वासना को, लौकिक वासनाओं को छोड़े बगैर भक्ति के मार्ग में प्रवेश करेंगे, वो भक्ति के मार्ग को भी दूषित करेंगे और खुद भी कलंकित होंगे और पतन को प्राप्त करेंगे। पूज्य डोंगरे जी महाराज कहते थे, ज्ञान मार्ग में जब पतन होता है तो व्यक्ति नास्तिक बन जाता है, योग मार्ग में पतन होता है तो व्यक्ति रोगी बन जाता है, और भक्ति मार्ग में पतन होता है तो व्यक्ति भोगी बन जाता है। इसलिए भक्ति मार्ग में पतन न हो, वासना के वस्त्रों को किनारे करके और तब अंदर स्नान के लिए गोता लगाओ। लेकिन भगवान ने सोचा कि जैसे ही ये बाहर आएगा जीव तो फिर से वासना का वस्त्र ओढ़ लेगा, फिर से ये पहन न ले, इसलिए भगवान ने हर लिया। भगवान कृपा करके वासना के वस्त्र हर लेते हैं और जीव को वासना से रहित करते हैं। जब तक वासना है तब तक देह भाव है, देह भाव है तब तक गोपी भाव नहीं हो सकता, गोपी भाव नहीं होता तब तक रासलीला में प्रवेश नहीं मिल सकता। भगवान ने वासना के वस्त्र हर लिए है, ये katha है। बाद में भगवान ने यज्ञ पत्नियों पर अनुग्रह किया और भगवान ने सोचा कि देखो भाई, यज्ञ करें ब्राह्मण अच्छी बात है, यजमान सब यज्ञ करावे अच्छी बात है, लेकिन भूखे को भोजन देना ये बहुत बड़ा यज्ञ है, ये भी समझे। भगवान ने कहा कि यज्ञ में अग्नि में सहस्र धारा से होमे हुए घृत से मैं जितना तृप्त नहीं होता उतना तृप्त मैं तब होता हूं जब किसी भूखे गरीब को भोजन कराया जाता। भूखे गरीब को यानी भूखा होता है वो गरीब ही होता है, जिसको बहुत भूख लगती है उसका मुंह देखना बिल्कुल गरीब की तरह। अपनी बीवी से भी कहेगा कुछ है क्या, बोले अभी बना देती हूं। नहीं बोले अब कुछ है क्या तैयार, बहुत जोरों की भूख लगी है, जो भी है प्लीज जल्दी एक बार दे दो। बेचारा बड़ा गरीब, भूख गरीब बना देती। तो ऐसे भूखे को भोजन कराना, अब उसके भीतर जो वैश्वानर अग्नि है ये भगवान का ही तो रूप है। अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनाम देहमाश्रिता। तो भगवान ने जब व्रज में ऐसे एक यज्ञ की तैयारियां हो रही थी, दीपावली का दूसरा दिन, कार्तिकी प्रतिपदा, प्रतिवर्ष व्रजवासी आज के दिन इंद्र को बलि देते हैं। बलि प्रतिपदा है, यज्ञ की तैयारी हो रही है। श्री krishna ने नंद बाबा से पूछा कि बाबा ये काहे की तैयारी हो रही है? बोले बेटा यज्ञ की। किसका यज्ञ? बोले इंद्र का। क्यों? बच्चे प्रश्न बहुत करते हैं, बच्चों में जिज्ञासा बहुत होती है, कुतूहल बहुत होता है, विस्मय होता है। विस्मय की दुनिया एक अद्भुत दुनिया है। तो श्री krishna ने पूछा कि इंद्र का यज्ञ बाबा क्यों? नंद बाबा ने समझाया, देखो बेटा, पर्जन्यो भगवान इंद्रो मेघास्तस्यात्ममूर्तयः। इंद्र मेघों के राजा है, मघवन कह करके हम पुकारते हैं उसे। इंद्र बरसात बरसाते हैं, तब अन्न पैदा होता है, हम जीते हैं अन्न से। तब घास पैदा होता है, हमारी गाय जिंदा रहती है घास खाकर। इंद्र यदि बरसात नहीं बरसाएंगे तो जीव सृष्टि कैसे रहेगी बेटा? जल ही जीवन है। इसलिए इंद्र हम सबको जिंदा रखते हैं, अतः हमें इंद्र को बलि दे करके कृतज्ञता व्यक्त करना चाहिए। इंद्र को हो गया था अभिमान, उसको मिटाना है और यज्ञ का एक नया रूप समाज के समक्ष रखना है। इसलिए भगवान ने कहा, बाबा I am sorry, I do not agree with you. देखो बच्चे जब सोचने लग जाए, और ये अच्छी बात है, वो डिबेट करे अच्छी बात है, वो स्वागत के योग्य है, स्वस्थ डिबेट का स्वागत है। I do not agree with you. आप कहते हैं इंद्र सबको जिवाते हैं, नहीं, मेरी दृष्टि में कर्मणा जायते जंतु कर्मणैव विलीयते सुखम दुखम भयम क्षेमम कर्मणैवाभिपद्यते। जीव जन्मता है अपने कर्म से, मरता है अपने कर्म से, सुखी दुखी होता है अपने कर्म से। कोई किसी को जलाता नहीं, कोई किसी को मारता नहीं, सब कर्म से है। तो मनुष्य को अपने कर्म के ऊपर ध्यान देना चाहिए। और फिर श्री krishna ने कहा, आप लोग इतने सालों से इंद्र का यज्ञ कर रहे हो, आप में से किसी ने इंद्र को देखा? बोले नहीं तो कन्हैया। बोले तो जिसको देखा नहीं उस देव का आप यज्ञ कर रहे हैं, और जो प्रत्यक्ष देव हैं हकीकत में जिनके कारण तुम लोगों का जीवन चल रहा है, उनकी आप उपेक्षा कर रहे हैं।
अब सब लोग तो मुग्ध होकर के सुन रहे थे श्री krishna को। कन्हैया भैया, वो कौन प्रत्यक्ष देव है जिनके कारण हमारा जीवन चल रहा है और हम उपेक्षा कर रहे हैं? श्री krishna ने कहा, ये गोवर्धन, ये गाय, ये ब्राह्मण, गोवर्धन प्रत्यक्ष देव है। गोवर्धन से हमें औषधि, वनस्पति, फूल, फल न जाने कितना मिलता है। ये गोवर्धन हमारे लिए प्रत्यक्ष देव है। ये नदियां, ये पहाड़, ये प्रकृति mata है, उसकी पूजा करो, उसका यज्ञ करो। ये गाय हमारे लिए प्रत्यक्ष देव हैं। गायों के दूध, दही, घी, माखन से हमारा शरीर टिकता, इनकी पूजा करो। ये ब्राह्मण यानी गुरुजन, शिक्षक, हमको ज्ञान देने वाले, शिक्षा देने वाले शिक्षक, ये प्रत्यक्ष देव हैं। अब पहले शिक्षक कौन है? मां और बाप। इसलिए कहते हैं mata की गोद दुनिया की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी। पहले संस्कार वहां से आते हैं, फिर बाप का जो कुल है, खानदान है, परिवार से संस्कार आते हैं। इसलिए पहले मातृदेवो भव, फिर पितृदेवो भव, फिर आचार्य देवो भव। ये सब गुरुजन हैं, ये हमारे लिए प्रत्यक्ष देव हैं। यज्ञ करना हो तो इनका करो। तो सभी ने कहा कि कन्हैया भैया, तू जो बात कह रहा है वो बुद्धि में तो बैठ रही है, लेकिन ये वाला यज्ञ तो हमने कभी किया नहीं, तो हम इसकी विधि क्या है कुछ जानते ही नहीं। श्री krishna ने कहा और कुछ नहीं करना है, इंद्र यज्ञ के लिए जो आपने सामग्री जुटाया है उसी से ये यज्ञ होगा। देखो घर घर में विविध पकवान तैयार करो, भिन्न भिन्न मिठाइयां बनाओ। देखो श्री krishna तो रसेश्वर है भाई, वो जो भी करेंगे और जो बात करेंगे और जिस तरफ ले जाएंगे वहां रस ही रस होगा। ये रसेश्वर है। खोखले नीरस परंपराओं में उसकी कोई रुचि नहीं है। व्यवस्था को बदलो, रस आना चाहिए, नहीं तो सब मोनोटोनस हो जाता है और फिर रस खत्म होता है। क्यों कर रहे हो? बोले हमारे पुरखों से चला आ रहा है इसलिए कर रहे हैं। इसका अर्थ क्या है, इसका तात्पर्य क्या है, हम समझते नहीं। श्री krishna ने व्यवस्था परिवर्तन किया। कुछ बदलाव की जब जरूरत होती है तो युग पुरुष बदलाव लाते हैं व्यवस्था में।
उन पुरानी व्यवस्थाएं जो अपना अर्थ खो चुकी है उन्हें परंपराओं के रूप में चलते रहना और जारी रखना, यही रूढ़िवादिता है। और रूढ़िवादिता के चलते रस खत्म हो जाता है। तो समय समय पर व्यवस्थाएं जब परिवर्तन मांगती है तब आवश्यक परिवर्तन लाना, आवश्यक परिवर्तन करना युग पुरुषों के, युग दृष्टा महापुरुषों के मार्गदर्शन अनुसार। इसलिए देखो भैया, श्रुति एक ही है, श्रुति नहीं बदलती, लेकिन स्मृति बदलती रहेगी, क्योंकि स्मृति का संबंध व्यवस्था से। व्यवस्थाएं परिवर्तनशील होती हैं और समय समय पर व्यवस्थाओं में बदलाव आवश्यक हो जाता है, और समय पर बदलाव नहीं लाया गया तो वो व्यवस्था खोखला कर्मकांड बनकर रह जाती है, जड़ रूढ़िवादिता बन जाती है। तो श्री कृष्ण ने वह बदलाव व्रजवासियों को दिया। नया यज्ञ करो, 56 भोग तैयार करो, श्री गिरिराज जी को भोग लगाएंगे, गायों की पूजा करो, ब्राह्मणों की पूजा करो, ब्राह्मणों को दक्षिणा वस्त्र इत्यादि दो, उनको भोजन कराओ, गायों को अच्छा खिलाओ। गायों का यज्ञ मतलब गाय और गोवंश का संरक्षण और संवर्धन होए। गाय कटनी तो नहीं चाहिए, लेकिन गाय भूखी भी नहीं मरनी चाहिए। कटने से रोकेंगे लेकिन भूखी मरेगी तो। आजकल कोई गाय को संभालने तैयार नहीं। शहरों में गायों को हम भटकता देखते हैं, और लोग जो गाय पालते हैं शहरों वाले तो भावुक भक्तों के जिम्मे छोड़ देते हैं। किसी मंदिर पे जाके खड़ी हो गई और वहां लोगों ने घास डाल दिया, और संध्या समय थोड़ा ऐसा खिलाने के लिए तैयार रखते हैं गाय के पास कि गाय आ जाएगी वापस घर, दोह लेता। गायों का यज्ञ मतलब गोवंश और गायों की सुरक्षा, संरक्षण और संवर्धन। गाय ही उस जमाने में अर्थव्यवस्था की आधारशिला थी, इसलिए गाय ही धन था, गोधन। और गायों का संरक्षण संवर्धन वो एक दृष्टि से इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात है। गायों के यज्ञ में इकोनॉमी की बात है। गोवर्धन का यज्ञ ये प्रकृति की पूजा है, इसमें पर्यावरण की, इकोलॉजी के रक्षण की बात है, पर्यावरण की रक्षा। और ब्राह्मणों का यज्ञ ये एजुकेशन के फील्ड को ठीक करने की बात है, क्योंकि किसी भी राष्ट्र का भविष्य उस राष्ट्र के बच्चे होते हैं।
उन बच्चों को किस तरह से शिक्षा दिया जा रहा है, शिक्षा किस प्रकार की है। थोड़े दिन पहले यहाँ के पत्रकार बंधुओं से मैं बात कर रहा था तो मैंने यही कहा, मैकोले साहब दे करके गए, आज तक हमने उस शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन नहीं किया। बहुत आवश्यक है शिक्षा नीति को बदलें। हम केवल साक्षर तैयार कर रहे हैं, हम चरित्रशील नागरिक नहीं तैयार कर रहे हैं। चरित्रशील नागरिकों का निर्माण नहीं हो रहा है। व्रजवासियों ने बरसों से जो चलता आया था इंद्र का यज्ञ, उसको बंद किया, नए प्रकार का यज्ञ जो श्री krishna ने कहा था किया। घर घर से लोग सामग्री बना करके ले आए, श्री गिरिराज जी को भोग लगाए। कल हमने दर्शन किया। कहते हैं एक रूप से श्री krishna ग्वालों के साथ बैठकर जिमा रहे हैं श्री गिरिराज को, और दूसरे रूप से गोवर्धन का रूप लेकर खुद ही खा रहे हैं, शैलोस्मि कहते हुए। गोवर्धन, इंद्रियों की वृद्धि जिसमें होती है वो है गोवर्धन। इसका मतलब होता है शरीर, और सबके देह गोवर्धन में आत्मा रूपी krishna बैठे हैं कि नहीं? तो खाने वाला कौन है? krishna ही है। और खिलाने वाला कौन है? मां के भीतर बैठकर खिलाता कौन है? krishna. बेटे के भीतर बैठकर खाता कौन है? krishna. यजमान के भीतर बैठकर खिलाता कौन है? krishna. मेहमान के भीतर बैठकर खाता कौन है? krishna. खाने वाला भी वही, खिलाने वाला भी वही। तो वही पकाता है, वही खिलाता है, वही खाता है, वही पचाता है, ये सब उसी की लीला है। और भगवान ने कहा कि ये प्रसाद फिर सबको बांटो, कोई भूखा न रहे, कुत्ते से लेकर चांडाल पर्यंत सब में ये प्रसाद बंटना चाहिए। तो देखो, विषमता को दूर करने वाला है यह उत्सव। आर्थिक और सामाजिक विषमता को दूर करके और आर्थिक और सामाजिक न्याय की पुनर्स्थापना के लिए यह यज्ञ है। लेकिन ऐसे यज्ञ के द्वारा जिनके वैयक्तिक हितों को हानि पहुंचती हो, वो लोग सहन नहीं कर पाएंगे, विरोध करेंगे। इंद्र ने विरोध किया। सत्ता के ऊंचे स्थान पर बैठने वाले जिनके वैयक्तिक हितों को हानि पहुंचती है वो लोग तो फिर विरोध करेंगे। और इंद्र ने फिर सत्ता का दुरुपयोग करते हुए कहा कि जाओ मेघगण, सावर्तक मेघगण जाओ, प्रलयकारी हो, बरसाओ बरसात, डुबा दो व्रज को, प्रलय कर दो।
मेघों ने बताया भी कि महाराज अभी प्रलय का समय नहीं हुआ है, आप हमको क्यों भेज रहे हो? इंद्र ने कहा मिनिस्टर मैं हूं कि तुम? इंद्र की आज्ञा के चलते भयंकर सांवर्तक मेघगण बरसात बरसाने लगे और सब भयभीत हुए। श्री कृष्ण की शरण में लगता है कन्हैया इंद्र कोपायमान हुआ है, इंद्र के कोप से तुम ही हमारी रक्षा करो। कृष्ण ने कहा डरो नहीं। जो क्रांतिकारी व्यक्ति होता है निर्भीक होता है, वो प्रजा से भी कहता है तुम क्रांति के लिए तैयार हुए हो। डरपोक लोग क्रांति नहीं कर सकते। परिवर्तन लाना है, निर्भय होकर लाओ। तुम्हें अपने इन विचारों में पूरा भरोसा होना चाहिए। हमने कुछ गलत नहीं किया, हमने गोवर्धन की पूजा करी है, श्री गोवर्धन हमारी रक्षा करेंगे। इत्युक्त्वैकेन हस्तेन कृत्वा गोवर्धनाचलम कह करके भगवान ने लीला मात्र में श्री गिरिराज को उठा करके अपने वाम कर कमल की कनिष्ठिका पर धारण किया। श्री गिरिराज धरण की जय, श्री गोवर्धन नाथ की जय। कहते हैं 7 दिन पर्यंत श्री कृष्ण ऐसे खड़े रहे गोवर्धन को धारण करके। सबकी आत्मा का नाम श्री कृष्ण है और वो अंदर है तब तक यह देह गोवर्धन को वो धारण करके खड़ा रहा। जिस दिन वो धारण करना छोड़ दे फिर उठाने वाले 4 चाहिए होते हैं साहब, राम नाम सत्य है कह करके ले जाते। तो सबकी आत्मा ही श्री कृष्ण है और वही इस देह गोवर्धन को धारण करके 80-90 किलो वजन को धारण करके। और 7 दिन का मतलब क्या है? सप्ताह के सातों दिन, दिन रात, सप्ताह के सातों दिन वही धारण करते हैं। ये नहीं कि 6 दिन वो धारण करते हैं और 7वें दिन रविवार तो वो कहते हैं कि आज मी कामावर येणार नाही, तुम्ही जगा ना। सप्ताह के सातों दिन वही धारण करते। उठते बैठते सोते खाते पीते आत्मा रूपी श्री कृष्ण ही देह गोवर्धन को धारण करते हैं। और भाई मेरे, 56 भोग की जरूरत किसको पड़ती है? देह गोवर्धन को। कब तक? जब तक कृष्ण अंदर बैठे हैं। आया समझ में? तो खाओ पियो तो मौज से खाओ यार, 56 भोग श्री कृष्ण। तो श्री कृष्ण रसिक हैं। कहने का तात्पर्य है 56 भोग की जरूरत शरीर को पड़ती है। आनंद से रहो, मौज करो। दुखी होने थोड़ी आए हो, रोते रोते आए हो, लेकिन रोने के लिए नहीं आए हो।
आनंद करो, जीवन को उत्सव की तरह जीवो। Life is a celebration. और श्री krishna ने यही समझाया। व्यवस्था परिवर्तन की बात और श्री krishna आगे है। कहीं अन्याय हो रहा हो और श्री krishna वहां पहुंच जाते। श्री krishna जगत गुरु है। तो इस तरह से श्री गोवर्धन लीला हुई। आइए श्री गिरिराजधारी प्रभु को जरा प्रणाम कर लें। भगवान श्री द्वारकानाथ और रुक्मिणी जी के रूप में दर्शन करें और भाव करें। हम भी इसी तरह भगवान के समर्पित हो जाएं और भगवान के हो जाएं और ठाकुर जी हमारा स्वीकार करें। आज की katha को यहीं विश्राम देते हैं। आइए भाव और प्यार से जय घोष करें। श्री द्वारकाधीश की जय, श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्री गिरिराज धरण की जय।